वानप्रस्थ संस्का इसलिए उन्हें जंगल का फोटो भी डाल दिया है थोड़ा अच्छा दिखेगा आपको श्री प्रहपाठ जी कहते हैं कि विवाह तभी करना चाहिए जब आप कम से कम 20-30 साल ग्रिहस्थ आश्रम में रह सको और उसके बाद वानप्रस्थ आश्रम ले सको तभी विवाह जीवन में प्रवेश करना चाहिए तो वानप्रस्थ का मतलब होता है वन की ओर प्रस्थान करना इसे कहते हैं वानप्रस्थ आश्रम वन की ओर जाना तो अब हमारे इस कौन में ब्रह्मचारी आश्रम है ग्रहस आश्रम भी है सन्यास आश्रम भी है वानप्रस्थ आश्रम नहीं है पता है सबसे best counselor कौन होता है वान प्रस्थी best counselor क्योंकि उसके पास दो-दो आश्रम का experience है है न कि ब्रह्मचारी जीवन कैसे रहना है ग्रिहस्थी में कैसे रहना है तो जो counselor होते हैं जो ब्रह्मचारी में रह चुके हैं ग्रिहस्थ भी रह चुके हैं अब रेटायर्मेंट ले लिया पैसे से भी और बाकी काम काज से भी रेटायर्मेंट ले करके भजन करते हैं और भगवान पर निर्वर रहते हैं उसको वानप्रस्थी क्याते हैं वानप्रस्थ का मतलब होता है कम से कम वन की और प्रस्थान करना तो वन तो आज के समय नहीं ह तो आप कम से कम तिर्थ अस्थलों में जाके रहिए, अपने घर से दूर हो जाईए, जिसके घर में सास बहु का जगड़ा चल रहा है ना, उसका solution है ये वानप्रस्थाश्रू, कुछ लोग को नहीं समझा लगते हैं, जो सास बहु का जगड़ा हो रहा है ना, वो because इसके लि को भी जाना पड़ेगा, और दोनों जाएंगे कहां तिर्चस्थल पे रहेंगे, तो जो सास है, अब वो अपनी बहु से दूर है, तो बहु को अपनी कुछ घर के नियम कानून बता के, अपनी जो कमर में कुझी कसी रहती है, उसको निकाल करके बहु के हाथ में दे दे, औ हम लोग तो कहते हैं, सास वही जो बहु को सास ना लेने दे, तो सास बहु का जो जगड़ा है, वो भी बंद हो सकता है, और पिता पुत्र में जो जगड़े होते हैं, वो भी बंद हो सकते हैं, केवल वानप्रस्था आश्रम से, देखें, रेटायर्मेंट लेने में कंजू तो इसलिए यात्रा करना है तो जब शम्ता हो तभी कीजिए तो पचास या पच्पन मर्श के आयू में वानप्रस्त आश्रम सोईकार करना चाहिए तो जो बेस्ट काउंसलर मैंने कहा वो है वानप्रस्ती तो वे क्या करते हैं समाज को गाइड करते हैं कि हाँ ग्रियस्ती में कैसे रहना चाहिए अब वो पचीस साल जिसने ग्रियस्त आश्रम को देखा है सुना है और लोगों को हेल्प किया है उसका अनुभव और एक ने विक्तिक अनुभव में कितना अंतर होगा और वो जो आपको बहुत सस्ते में सलल भाषा में समझा देगा वो बड़े बड़े लोग बड़ी बड़ी शास्त्र वेद का ज्यान लेकर के भी आपको नहीं समझा पाएंगे क्योंकि वो जो बताएंगे वो अनुभव जादा है experience matter experience बहुत matter करता है तो इसके लिए वानप्रस्थी व्यक्ति बहुत महत्वपूर हैं और शास्त्रों में कहा गया है आप हिंदी की गिंती गिंते हैं पचास के बाद कौन सा नंबर आता है फिर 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 सतावन अठावन वन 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 का मतलब है वन में जाओ अगर आप जंगल नहीं जाओगे तो उन्षट शट शट मतलब संस्क्रिक में गाली है यह शट है तो ऐसे अगर आप अपने आपको रेटायर्मेंट नहीं करोगे तो शास्त्र भी गाली जेता है उन्शट शट एक शट तो शट है वो विक्ति शट मतलब थड़कला साथ में क्या आदमी अभी तक इधरी बैठा हुआ है जंगल में जाना चाहिए तो वान प्रस्थ उसे कहते हैं और आगे आप पढ़िए उनहत्तर सत्तर एकत्तर बहत्तर तिहत्तर चवत्तर तर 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 लिक्षा देती है इसके इसाप से आयू जीना चाहिए तो हमें वान प्रस्त अश्रम लेना चाहिए बान रिटायर्मेंट का प्लाणिग करना चाहिए मैंने पहले भी बताया ड़र रिटायर्मेंट का प्लाणिग नहीं करते हैं आपके जीवन में आप लोते ना crest जब युदिश्चिर महराज पूरा महाभारा संपन्न हो गया था तो दृतराष्ट को वहाँ पर अपने पास ही रख करके उनकी सेवा करते थे वो बोलते थे कि हम नहीं आपके पुत्रों को मारा है लेकिन उसके लिए हम कुछ कर नहीं पाए लेकिन कम से कम खोआ से बड़े भाई का आग्या था तो वो सेवा करते थे तो उनको बोलते थे चावण लेंगेальная आसे उल्टा बालते थे विदोर दो चको को कई ऩन तश्य चाव में और गवेक्ती को दिया जाता है तो दाल देते थे तो भीम बोलते थे अरे महाराज थोड़ा सा दाल लेंगे तो ऐसे उल्टा गिरा तो ये दृष्टे विदूर जी ने देखा तो बोले अरे क्या कुत्ते के जैसा रोटी खा रहे हो तुम लोगो को सब छोड़ करके जाना चाहिए वानपरस लेना चाहिए तुम यहां बैठे हो इतना तुमने लालच किया कुछ मिला नहीं और अभी फिर भी दरी टिके हुए तो रेटायर्मेंट लेना चाहिए जिस आसन पर बैठ गे उसको छोड़नी की भी शमता रखनी चाहिए लेकिन लोगों को बैठनी की शमता तो है उतरनी की शमता नहीं ह कुर्सी नहीं चुटता किसी से चोड़ने के लिए प्रयास करना पड़ता है इसके लिए समय समय पर साधू चलता भला पानी बहता भला तो जो व्यक्ति अस्थान को त्याग करेगा उसकी गती बढ़ेगी जो व्यक्ति एकी अस्थान पर बैठा रहेगा उसकी प्रगती न कुछ बढ़ता घटता रहता है उसी प्रकार हमारे जीवन में भी हमेशा बदलाव होते रहने चाहिए continue एकी life लेकर के नहीं जीना चाहिए कि अब हम तो बस ऐसे ही चलेंगे हमें बस एकी चीज़ देखना है हमेरे कृष्ण भक्ती में कहीं कमजोरी रहने चाहिए यह हमारा constant होना चाहिए बाकी हमेशा हर चीज़ में बदलाव होना चाहिए एकी कपड़ा रोज पहनेंगे अच्छा लगेगा या एकी भोजन रोज खाएंगे तो अच्छा लगेगा या एकी जगर रोज बैठे रहेंगे चलेगा थोड़ा तो घुमने के लिए मिलना चाहिए न वातावरन हम लोग क्यों यात्रा वगेरा करते हैं इसके लिए नहीं कि हम लोग बस घुमने जाते हैं साथ ही साथ हम अस्थान को परिवर्तन करने से हमें में हमारे अंदर में भी वह वहराग याता है इसके लिए परिवर्तन करने के लिए लोग भ्रहमन करते हैं और यह भ्रहमन बहुत महत्वपूर्ण है इसके लिए retirement बहुत important है आपको पता है बहुत सारे ऐसे ऐसे व्यापारी हैं जिन्होंने बहुत कम IU में उनको धन कमाना था तो बहुत कमाया और धन कमाने के बाद retirement भी बहुत जल्दे ले लिए सुना होगा आप लोगों ने मैं नाम इसलिए नहीं लेता हूँ क्योंकि जो मांसा हारी हो और विशेश कर जो गव मांस खाने वाले उनका क्या नाम लेना उनका ऐसे व्यास पिट पे उनका नाम लेने से उनकी शुद्धी हो जाएगी तो क्यों ऐसा करना इनको तो मैं नाम नहीं ले रहा हूँ लेकिन बता रहूं एक प्रकार का उन्होंने example create किया हुए समाज में और जो बहुत अच्छा है वो यह है कि retirement लिया है उनलोग ने अपने समय के अनुसा retirement ले लेना चाहिए आप समाज का भला करने का अपने आयू भर प्रयास कीजिए लेकिन एक समय के बाद retirement ले लीजी अन्यता समाज में शांती नहीं बनेगी जो भी व्यक्ति देखें ये मृत्यू भी इसलिए बना है आप सोचिए कि अगर कोई मरे ही नहीं तो क्या होगा आपके दादा परदादा परदादा के परदादा सब घर में बैठे है खांस ही मार रहा है कोई उल्टी कर रहा है कोई बैट पर पड़ा है क्या सोचोगे आप क्या कहोगे भगवान को गोपिना मंदिराने के बादादा बगवान इनको और लंबी आयू दो अब बगवान आपके पास भी बुलाएं इनको बहुत दिनों से बेट कर रहे एक माता जी नहीं एक बार फोन किया बहुत परभुजी ऐसा ऐसा है हमारी माता जी को बहुत आयू हो गया सोगे उपर चले गई है हम ऐसा तो नहीं चाहते लेकिन उनकी स्थिती देखकर के हम पड़ता है तो हमने ऐसा कुछ नहीं किया हमने उनको कहा कि आप भगवान से प्राधना कीजिए भगवान उनके योग्य जिसका जब समय आता है भगवान उसको ले लेते हैं तो अब वो भी वास्तमें उनके मन में कोई द्वेश भावना या यह नहीं था बस वो उनके कष्टों को देख नहीं पा रहे थी कभी-कभी ऐसा लगता है देख करके लगता है कि अच्छा हो कि भगवान इस विक्ति को मृत्यू दे दे यह ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इतना कष्ट कोई सहन करे न तो वैशनों की वृत्य होती है पर दुखे दुखी तो कभी-कभी उसको लगता है कि इसके लिए मृत्यू ही सुख है तो उसको मृत्यू मिल जाए वही बहुत अच्छा है तो इसलिए समय समय पर जो भी हमें मिलता है उसको छोड़ते जाना सिखो आपके पास बहुत सारे बुक्स है तो बाढ़ दो वो क्या घर में जगा स्पेस लेके बैठा है आप पढ़ने वाले नहीं हो आपके घर में कोई पढ़ने रहा है तो बेटर है न कोई आवशक व्यक्ति होगा उसको दे दो उसी प्रकार हमारे पास चार-पार्च फ्लेट पढ़े हुए है जिसमें से अभी भी रेंट वाला आजमी ढून रहे हैं बेटर है किसी गरिब को दे दो किसी अच्छे वैशनों भक्त को दे दो विचारा वहां रहकर करके वहां पे कृष्ण की सेवा करेगा आपको उसका पुलने मिलेगा आपके पास बहुत सारी भूमी है दान में दे दो मंदिर वालों को कम से कम मंदिर बनेगा वहां पे वहां पे कोई कतल खाना तो नहीं बनेगा न यह सोची कितना बड़ा बाग्य होगा आपका इसलिए दान कर देना चाहिए भूमी दान करना चाहिए वस्त्र जो आप पहन रहे हो आपको भट महीं रहा है लेकिन पुराना भी हो गया और आप नया खरीच सकते हो तो ऐसे भी बहुत सारे लोग है जिनको आप नया दे सकते हो सबसे अच्छा उप्षन है लेकिन अगर आपके पुरान है तो वो तो दे दो कम से कम आप जमा करकर के बाद में क्या करते हो बहुत सारी लोग भांडी लेती है पहले हमारे भांडी लेती है बरतन कपड़ा एक्स्चेंज करके बरतन लेते थे तो वो कपड़े का वो लोग क्या करते थे उसको कलर करके फिर से नहे में बेचते तो बेचने से तो अच्छा किसी को दे दो आपका वस्तर कोई पहन करके वो भक्ती करेगा तो आज भी जैसे अफरीका एक ऐसा देश है मैं हम लोग ने किया इसलिए बता रहा हूँ अफरीका में आज में हमारे कई सारे भक्त है जो वहाँ पर इंडिया से बहुत सारे कपड़े कठा करते हैं और वहाँ के भक्तों को ले जाकर के फ्री में दे के आते हैं और वह बोलते नहीं कि आप एक दो कपड़ा दो आप जितने कपड़े कठा करके दे सकते हो कोई भी बच्चे के हो बूडे के हो, जवान के हो धोती हो, कुर्ता हो, साड़ी हो टीशर्ट हो, जीन्स हो, कुछ भी हो आप सब दे दीजिए, वो लोग सब पहने कले तैया है इतनी गरीबी है वहाँ वहाँ ऐसे कपड़ा लोग खोलके ऐसे रखके जाते है सब आके अपने हिसाब से पहनते हैं और लेके जले जाते हैं वह सालों साल वो कपड़े पहनते हैं वहां इदनी गरीवी है, anyway वो क्यों गरीवी उसका भी एक कारण है, तो इस प्रकार ये वानप्रस्त आश्रम श्रीमत भागवतम में भी इसके बारे में प्रलाद महराज को नारद मुनी प्रवचन करते हैं, और उनको बताते हैं कि वानप्रस्त व्यक्ति को भी विदी विद में उगा अन नहीं खाना चाहिए, अब ये health के इसाब से भी बहुत important है, पचास वर्ष के बाद ज्यादा पका हुआ भोजा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसका digestion system इतना strong नहीं होता है, ये no doubt कि आपका digestion system अगर अच्छा है, तो अच्छी बात है, लेकिन जितना हो सकें, आहार में ये लाना चाहिए, उसमें कुछ नियम लगाने चाहिए, उसे बिना जिती हुई जमीन से उगे हुए अन, उगे हुए अन को भी नहीं खाना चाहिए, जो पूरी तरह पके नहीं, नहीं वानप्रस्त को अगनी में पका हुआ अन खाना चाहिए, नहीं संदे उसे स प्रद्र प्रकाश में पके फल भी खाने चाहिए यह मैंने सिव अनुवाद लिखा है क्योंकि इसमें प्रोपा जी का कोई तात्परे नहीं है इसमें हम लोग कुछ बोले नहीं है लेकिन प्रोपाजी नहीं यह अवश्यका है कि वानप्रस्थाश्रम में जाना चाहिए तो यह practically इतना तो हम लोग पढ़के ही डर जाते हैं कि बिना अगनी में पका हुआ और अच्छा फल भी पक के गिर जाना चाहिए आइसा नहीं कि पक गया है तुझे लो इसको तोड़के खाते हैं ऐसा नहीं है पक के गिर जाए और अगनी नहीं जलानी है इतना कटोरता से पालन करना चाहिए और इसमें आगे भी लिखा हुआ है कि श्रीमत भागोतम के सात्वेसकंद के बारे अध्याय का 17-18-20 आगे पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है कि व्यक्ति को कम से कम पांच वर्ष, तीन वर्ष या कम से कम एक वर्ष जंगल में बिता के आना चाहिए उस कि अश्रम में भी यह संसकार भी इसके कहीं कहीं लिखे गए है कराने चाहिए हमारे सत्क्रि सार्दिपिका में नहीं लिखा है पर यह श्रीमत भागोतम में लिखा हुआ है शुगदेयो गोस्वामी बोल रहे हैं इसके उपर इसलिए मैंने इस चीज़ को अड़ किया मैं फिर बता रहा हूँ कि ये सत्क्रिस आरदिविका में नहीं लिखा हुआ है पर ये हमारे यहाँ वानप्रस्थ का जो जगह है वो जो गैप है उसका फुल्फिल्मेंट कौन कर रहा है पता है आधे ग्रियस्थ कर रहे हैं आधे सन्यासी कर रहे हैं ये लोग जो मैंने कहा बेस्ट काउंसलर होता है वानप्रस्थ तो वो क्या करता है त्याग तपस्या इससे रहता है और वो समाज को मार कदर्शन करता है कि कैसे उनको भक्ती करनी है कैसे उनको सेवा करनी है कैसे गियस आश्रम में रहना है कैसे ब्रहमचरी आश्रम में रहना है ये उनको सिक्षा देता है और कोई earning source नहीं होता उसका वो किसी से कोई ना पैसा accept करता है और ना ही वो किसी से कमाने के उदेश से घुमता है ऐसे लोग freelancing सेवा करते हैं दूसरों के घर जाएंगे तो उनको बैट करके सिक्षा देंगे स्वायम नित्य श्रीमत भागवतम पढ़ना चाहिए अब आप retirement लेके करना क्या है अरे कब हम कहेंगे नेनम गलत अशुधारया अबदनम गद्दुरुद्धेया अं ये कब आएगा बैट के कब हम भजन करेंगे कब श्यत्यने महाप्रभु भी अठारा साल जगनातपुरी में रहे क्या ये सफिशन नहीं है उधारन तो हम लोगों को भी ने बस प्रचार करते करते श्री प्रहपाजी का एक statement है कि प्रचार करते करते हमें शरीर चोड़ देना चाहिए प्रहपाजी का एक statement है जिसके आधार पे बहुत सारे भक्त ये कहते हैं कि हमें retirement लेनी के आउशक्ता नहीं हम प्रचार करेंगे अरे ये भी एक प्रचार है वानप्रस आश्रम में जाना बहुत बड़ा प्रचार है जब पूरा society ये देखेगा कि हमें भी वैरागी की और बढ़ना है आप वैरागी से आगे ही नहीं जाना चाहते हैं और आप अपने comfort zone को ले करके बोलोगे कि हाँ प्रभपास says बहुत उसी को पकड़ के बैठते हैं तो कोई भी व्यक्ति जब तक retirement नहीं लेगा समाज में वो उन्नती नहीं कर पाएगा तो जो वानप्रस्ती का जो gap है उसका जो requirement है उसका fulfillment आधे ग्रियस्ती कर रहा है जिनको कम experience है और आधे सन्यासी कर रहा है जिनके पास कम समय है क्योंकि सन्यासी ट्रैवल करते रहते हैं उनके पास समय नहीं होता तो हम कितने सारे भक्तों को प्रश्णा आता है कि महराजी हमें ये प्रश्णा हमें वो प्रश्णा है तो हम आधे उनसे पूछते हैं जिनको अलड़ी कुछ नौलेज नहीं है मतलब उनको थोड़ा नौलेज है आदे हम उसको पूछते हैं जिसको बहुत knowledge है बट उनके पास समय नहीं तो वह hardly किसी एक दो का प्रशन accept कर पाते हैं तो वह कोई general statement दे देते हैं कि ऐसा होना चाहिए तो general statement हर एक वेक्ति के लिए लागू नहीं होता हर एक case हर एक वेक्ति का अलग-अलग होता है तो जैसे हम आयूरिवेज में जानते हैं कि तीन प्रकार का शरीर होता है कफ पित वायू तो उसमें भी कई प्रकार के शरीर होते हैं किसी का कफ पित होता है किसी का पित वायू होता है किसी का वायू और कफ होता है तो आप सबको एक काटेगरी में नहीं जोड़ सकते हैं उसी प्रकार लोग भक्ती भी करते हैं तो भले सब सोला माला कर रहे हैं लेकिन सबका भक्ती करने के लिए उनकी जो परिस्थिती वो अलग-अलग होती है और उन सभी को समालने के लिए अच्छा वान प्रस्थि विक्ती चाहिए जो अच्छा काउंसलिंग करे और वो फिल्फिल्मेंट हम लोग उसका गैब भर रहे हैं तो हमारे बाद बहुत बड़ा वेकेंसी खुला है और आप लोगों की आउशक्ता है जो लोग 50 वर्ष के उपर चले गए है उनकी तो आपको यह प्रयास करना चाहिए अब हम जल्दी से आते हैं सन्यास संसकार पर और फिर इसके बाद में कुछ प्रश्ण उतर करेंगे बाद में अंतिम संसकार के उपर डेटेल में चर्चा करेंगे सम्यक प्रकार से त्याग उसी को सन्यास कहते हैं अभी रिसेंटली बहुत सरे महराज का सन्यास हुआ तो सन्यास के चार प्रकार होते हैं कुटिचक, बहुदक, परिवरजक और परमहंस हमारे श्रीपरभुपाजी क्या है परिवरजक अचार है परी भ्रमन करते रहते हैं परिक्रमा करते रहते हैं पूरे अस्थानों पर भ्रमन करते हैं प्रचार करते हैं वो परी राजक होते हैं कुटी चक का मतलब होता है कि जो पहले सन्यास ले करके दंड धारन करके कुटिया में रहता हो वो भिक्षा मांगने जाता नहीं है या जा सकता है या जो भी उसको लोग भिक्षा में कुछ दे दें वो वहीं बैट करके अपना ग्रहन करता है वो ब्रहमण नहीं करता सन्यास का कटेग्री ऐसा नहीं कि डाइरेक्ट सब घुमते रहता है पहला कटेग्री होता है कि वो किसी एक परिवराजक का मतलब होता है कि पूरे समाज में भ्रहमण करता है पूरे संसार में भ्रहमण करता है और लोगों में भगवान का इन सब का प्रचार करता रहता है उसको परिवराजक कहते हैं और परमहंस निरवान को प्राप्त होते हैं उनके लिए दिन रात नहीं है उनके लिए भोजन, पानी सब एकी है, कहते हैं सन्यास का भोजन कैसा होना चाहिए सन्यासी का भोजन ऐसा होता है जैसे मालने जिए सन्यासी को आपने 56 भोग दिया, तो वो ऐसा रुमाल लेगा, उसको ऐसा रखेगा अब इसमें आप पनीर डालो रसमलाई डालो, पूरी डालो जो भी अच्छे-च्छे अटमें डालो वो डालने के बाद वो क्या करेंगे इसको ऐसे पूरा यहाँ, यहाँ, ऐसे करके चारोर से पकड़ लेंगे, फिर बहते हुए पाने में कहते हैं, उसको ऐसे तीन बार डुबाना और फिर उसको ऐसे गार देना ठीकें? अब उसके बाद में इसको खोलना और फिर उसको पाना उसको कहते हैं सन्यास मतलब इतना वैराग दिये कि आप कुछ भी दे दो वो सब में उसमें कोई भीदभाव नहीं करते सन्यास का एक प्रकार कार्थ होता है मृत्यू क्या शरीड को मार देना उसको सन्यास कहते है तो सन्यास, सन्यासी व्यक्ति वही ले सकता है जिसमें त्याग की भावना सर्वतकृष्च हो अगर कोई परिवार से निकाल दिया गया हो या समय का मारा हो तो भैया कुछ नहीं कर सकते चलो सन्यासी मुझ जाते ऐसे लोगों को सन्यास नहीं लेना चाहिए सन्यासी उसको लेना चाहिए जिसमें वैरागे की कामना तिवरता पर हो कामना मतलब वैराग की भावना बहुत बड़ी हो वो खुब वैराग या कठोलता से नियम का पालन करता हूँ कहते हैं कि सन्यासी को ऐसे मरना चाहिए ऐसे प्रान चोड़ने चाहिए शरीर को कि किसी को मालूम ना पड़े कि इनकी मृत्तिक होगी ऐसे शर्का थ्याकर की और सन्यासी को जलाया नहीं जाता है उसको भूमी में गाड़ा जाता है ठीक है और सन्यासी जो होते हैं उनको आचमन करनी के आवशकता नहीं होते हैं एक बार मैं परमपुज्य राधना स्वाई महाराज जी को आच्मन कराने के लिए लेके गया, मैं नया नया था, तो मुझे पता नहीं कि सन्या से भी आच्मन नहीं करते हैं, तो मैं गया, श्री महाराज जी बैठे हुए थे, यग्य के अस्थान पर, मैंने महाराज जी को आच्मन, महाराज जी एक कुछ बोले नहीं, उन्होंने बोला येस, मैंने उनको जल दिया, तो मुझे लगा पीएंगे, उन्होंने हाथ दो लिया, मुझे लगा लगता है उनको पीना भूल गया, अब ये मैं सोचना है, थेर्ड क्लाज बुद्धी से, तो फिर मैंने वापास से महाराज जी को जल दिया, तो फिर उन्होंने हाथ दो लिया, फिर मैंने तिसरी बार जल दिया, फिर हाथ दो लिया उन्होंने, कुछ बोले भी नहीं, तो बाद में मैं आया तो मुझे हमारे रोईनी कुमार प्रभू और सीनियर भक्ति उन्होंने समझाया कि जो सन्यासी होते हैं उनका आच्छमन नहीं होता है वो आच्छमन नहीं करते हैं वो इतने पवित्र होते हैं वो जहां गए वही उनकी शुद्धी है इसलिए सन्यासी को आच्छमन की भी आवशक्ता नहीं बलगी तो ये सब सन्यासी होते हैं सन्यासी हर प्रकार से पवित्र होते हैं उनके दर्शन मात्र से आपको पवित्री मिल जाती है सन्यासी के दर्शन मात्र से आप पवित्र हो जाते हैं अगर आपके घर में किसी सन्यासी ने बैठ के भोजन कर लिया तो आपके सारे पित्रू तर जाते हैं अगर आपके घर में सन्यासी के चरन पड़ गए तो आपका जीवन ऐसी पवित्रों सारे पापक्षय हो जाते हैं उस घर के जितनी नकर आत्म कुर जाएं सब नश्ट हो जाती है इसलिए अधिकतर लोग सन्यासियों को घर पे बुलाते हैं कि आप हमारे घर आई लेकिन सन्यासि को हर घर में नहीं जाना चाहिए नहीं तो उसका वहराग्य चला जाएगा है ना इसलिए चेतने महाप्रभू बहुत दूर से राजाओं से भी बात नहीं करते हैं जो प्रताप रुद्र राजा थे उनको भी बहुत समय लगा चेतने महाप्रभू से मिटिंग करने के लिए महाप्रभु किसी को निखट नहीं आने जा है तो महाप्रभु ने भी सन्यास की परकाष्टा को बहुत कपोरता से पालन किया है स्वयाम भगवान थे कल्यूग में आय थे practical knowledge दे रहे थे उन्होंने यह नहीं बुला practical है practical है तो हम सब के घर भी जाएंगे, बात भी करेंगे सन्यासी का उद्देश केवल और केवल प्रचार है, भक्ती है और कुछ नहीं है और जैसे कि हम ये भी बोलते हैं कि कल्यूग में तो सन्यास लेने के लिए मनाई है तो शिर्प्रभपाजी ने में सन्यास इसलिए दिया है क्योंकि ये प्रचार के लिए थिहावर्शक है सन्यास Society का सबसे highest stage है सन्यास वरनाश्रम में सबसे सर्वत कृष्ट Top MOST आश्रम कहा जाता है वो है सन्यास आश्रम Again हमारे सतक्रे सारीपिका में इसके विशे में थोड़ा सा लिखा है अपाल भटको स्वामी में इसलिए सन्यास संस्कार होता है तो सन्यासी के क्या-क्या दिया जाता है उसके एक दस संस्कार भी होते हैं और पांच संस्कार भी होते हैं दस संस्कार में देखें क्या-क्या होता है मुंडन, तिर्थस्थान, तिलक धारण, मुद्र धारण, कौपीन शुद्धी, फिर उसके बाद में कौपीन की प्राण प्रतिष्ठा, नाम करण, विश्णु मंत्र धारण, अच्यूत गोतर ग्रहन और शाली ग्राम अर्चना, ये एक सन्यासी के लिए नियम है, तो इसमें मैं आपको कुछ जादा इसमें डेटेल नहीं जाओंगा, यूगि मैं इसके योग्य नहीं हो इतना बताने के, पर आपको इतना कहूंगा कि, जो अच्यूत गोतर धारण करते हैं, वो सन्यास आश्रम में धारण करते हैं, उसके पहले अच्यूत गोतर नहीं लिया जाता, अच्यूत गोतर केवल सन्यासी का होता है, क्योंकि उसका कोई और नहीं होता, इसलिए भगवान होते हैं, लेकिन बाकी जितने उतनी भी हम, लोग हैं, जो भी ग्रियस्ती में हैं या जो भी हैं, उन सभी का गोत्र होता है, उनके परिवार से संबंधित होता है, और वो रिशी होंगे उन रिशियों की हम संतान हैं और उसी को गोत्र कहा जाता है किसी का कश्यप किसी का वसीष्ट किसी का विश्वा मित्र किसी का गर्ग गौतम शांडिल्या ऐसे कई सारे गोत्र होते हैं तो उन गोत्र में से किसी एक का गोत्र हमारा गोत्र हो सकता है लेकिन अच के लिए सार्दिपिका तो उसमें लिखा हुआ डिटेल में और विश्णुमंत्र धारन वो सब करते हैं एक प्रकार का अपना जो दिक्षा सरिमेनी होता है लगबग वैसा है लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें होता है दंड दिया जाता है उनको दंडा दिया जाता है फिर कौपीन की प्रतिष्ठा प्राण प्रतिष्ठा होते हैं कौपीन को धारन करने के लिए उनको ये बंधन रहता है कि अब आप सिब कौपीन पे धारन करेंगे तो बहुत सारे ऐसे सन्यासी होते हैं जो केवल कौपीन पहन के रहते हैं न कौपीन कंथा श्रितो धीरा धीर ज प्रिया, प्रियाक यह कौन है? हमारे गोस्वामी है इन्होंने सन्यास धारन किया और कौपिन धारन करके रहते थे तो ऐसा है तो तिर्थ अस्थान में रहना सदेयो मुंडन रखना यह सब सन्यास पर पंच संसकार भी उनके कहे गए हैं जैसे मुंडन तिर्थास्थान, कौपिन शुद्धी, कौपिन प्राणपतिस्था और अच्छी तुगोति गरहन करना यह से हैं तो अगेन मैं इस पे ज़्यादा डिटेल नहीं दूंगा मेरी युग्यता नहीं है और हमरे पास समय भी कम है तो चलिए अब हम अन्तिष्टी संसकार पे जान अन्तिष्टी का अर्थ होता है कि अन्ति का मतलब होता है अन्तिम इस्टी का मतलब होता है यज्य इस्टी तो अन्तिष्टी का मतलब होता है कि यह जो अन्तिम संसकार होता है मतलब जो दाह संसकार होता है वो एक यग्य है वो केवल जलाना ऐसा नहीं है वो एक यग्य है वो एक आहूती देने जा रहे है तो जब भी कोई व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसके लिए सबसे महत्वपुन विशय है कि उसका जितना जल्दी हो सके दाह संसकार कर देना चाहिए उसी को अंतिम संसकार कहते हैं क्यों दाह संसकार तुरंत कर देना चाहिए क्योंकि यम्राज की यम्राज जी का जो मुख है उसमें एक अगनी है और उस अगनी का नाम है क्रव्यादम अगनी क्रव्यादाम क्रव्यादाम का मतलब होता है मांस खा करके जो अगनी मांस को खाती है उसे क्रव्यादम अगनी कहते है तो जिनके पेट में मांस होता है उसके पेट में क्रव्यादम अगनी होती है इसलिए ऐसे लोगوں का जूटा कहाने से उसको शुद्धी प्राप्त होती है इसलिए एक कृव्या आदम अगनी जो है या यमराज जी की अगनी है या यमराज जी का मुख है और जब भी किसी की मुर्टिय होती है तो यम्राज जी जैसे माननीजे मूँ खोलके बैटे हों कि हनुँ ये शरीड मुझे देदो मैं खालू तो जो जतना देर करता है उतना उसके प्रति दान करना पड़ता है इसलिए जतना जल्दी मृत्य हुई हो जब भी मृत्य हुई हो जल्द से जल्द उसका दहा संसकार कर देना चाहिए आजकाल तो होता यह है कि लोगों के बच्चे विदेश में होते हैं तो उनके पिता मरने के बाद भी उनका इंतजारी करते रहते है है ना क्योंकि वो भाईया वो आएंगे तो उनका दहा संसकार होगा और वो भी ऐसे नहीं बोलते कि आप लोग कर लिजे मैं आता हूँ बाद में नहीं आखरी बार देख लो देख के क्या करोगे लेकिन लोगों को बड़ी ये बुद्धी हो गई है कि अंतिम संसकार मतलब हो चाहे कहीं भी हो सब उसको wait कर वाते हैं कोई 8-8 chंटे कोई 20 गंटे कोई 6 दिन कोई 10 दिन इतना दिन तक उसका wait करा करके उसका दहा संसकार करते है पर शास्तरों के अनुसार दहा संसकार जितने जल्दी हो जाए उतने जल्दी कर देना चाहे है तो किसी की रात में मृत्यू हो जाती है तो उसका सुभा दासंसकार करना चाहिए लेकिन अगर सुभा मृत्यू हुई है तो जितना जल्दी हो सके दो गंटे चार गंटे के अंदर उसका दासंसकार कर देना चाहिए तो इसका उदेश क्या है अंतियस्टी संसकार का उदेश क्या है पहला है प्रेत अवस्था से मुक्ति के लिए दूसरा है उत्तम लोग की प्राप्ति के लिए और तीसरा है इस शरीर को आत्मा दूसरे शरीर में प्रवेश करने के लिए कि हम ये शरीर ने हम आत्मा ये जान करके वो दूसरे शरीर को धारन करे उसके लिए संसकार होता है अन्तिष्टी संसकार करें से तो इसमें कुछ विशेश विशेश शब्द है नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देख लेते हैं इसको आप लोग पहले समझ लिजे क्योंकि हम इनी सब शब्दों को करने वाले हैं यह जो मैंने highlight bold किये हुए शब्दे हैं boldic तो इन शब्दों को आप ध्यान से सुन के रखिए पहला है शव शव का होता है शव का आर्थ मतलब मृत शरीर दूसरा होता है प्रेत प्रेत का मतलब होता है सुक्षम शरीर प्रेत मतलब भूत प्रेत वाला वो प्रेत नहीं प्रेत का मतलब होता है सुक्षम शरीर और्द देहिक और्द देहिक का मतलब होता है शरीर के ऊपर कुछ क्रिया करते हैं या उसके ऊपर कोई संसकार करते हैं कोई मरे हुए शव को, यानि मृत्य गए हुए विक्ति को, उसको और्द देहिक क्रिया या और्द देहिक संसकार कहते हैं। फिर शाद का अर्थ होता है, शद्धा से की हुई विधी को शाद कहते हैं। ग्रिया अगनी का मतलब होता है जो घर की अगनी हो पिर पित्र त्रे मात्र त्रे यानि दादा पर दादा ऐसा है फिसा पिंडी करन का मतलब होता है पुर्वजों से मिलाना और लोक संग रह के लिए जीवन बिताना ठीक है यह सब शब्द हैं बस इनको आप समझ के रखें इनके बाद में हम आगे नहीं परचर्चा करेंगे तो शाद की दो प्रकार की विदी होती है एक होता है वेदोक्त विदी दुसरा होता है पुराणोक्त विदी तो इन में वेद उक्त और पुराण उक्त क्या होता है यह हम आपको आगे बताएंगे और शाद्र कर्म में पिंडदान यह सब महत्वपून है और इसको उधारन भी है भगवान श्री राम चेतन महाप्रभू तो फिलाल आप इतना समझ लीजिए फिर अब मैं इसको एक्स्प्रेंट करने जा रहा हूँ हाँ उसमें दो-दो स्लाइड है अभी पहले यह क्लियर कर लेते हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे तो इतना आपको समझा होगा तो हम आगे बढ़ते हैं अभी दूसरे स्लाइड पर जाएंगे यह सिब मैं आपको जब एक इंट्रोडक्शन बेस पर बता रहा हूँ हमारा पूरा एक्स्प्रेंशन अगले स्लाइड में होगा तो अब हम आगे स्लाइड में जाएंगे अन्तेश्टी प्लस शाद अब यहां से हम अपना explanation प्लारम कर रहे हैं अन्तेश्टी यहाणि संस्कार है संस्कार किसके लिए होता है शुद्धी करण के Лिए होता है शरीर के साथ जुड़ा हुआ अन्तिम संस्कार है अंत इष्टी मतलब अंतिम Yajis पश्डी करण और शद्धया क्रियते इती शाद्ध दिंगे आज कल क्या हो रहा है कि कि सी की मृत्ति होती है तो हमें यह पता तक नहीं होता कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है अगर आज हमारे घर में किसी वैशनों भक्त की मृत्ति हो जाती है तो हम उसके लिए क्या ऐसा क्रिया करें कि हमें सब कुछ मालूम होता हो तो इन सब के विशे में महत्वपून बाते हैं कि मैं आपको कुछ पहले महत्वपून वस्तूओं के बारे में बताऊं कि अंतिम संसकार जो होता है वो मंत्रवत विधी होनी चाहिए किसी भी व्यक्ति की जब मृत्ति हो जाती है जिसने जीवन बर भगवान के नाम का जब किया किर्टन किया, साधना किया पवित्र जीवन जिया तो उसका दा संसकार भी मंत्रवत होना चाहिए ना लेकिन नहीं हो रहा है आज के हमारे समाज बे जब भी किसी व्यक्ति की मृत्ति होती है हमारे पास कोई ब्रामन ही उपलब्द नहीं है और ब्रामन ना होने के कारण वो विधी करने वाला कोई व्यक्ति नहीं मिलता तो इसे हो ये रहा है कि अधिकतर या ये कहें सत्तर से असी प्रतिशत आज के समय में जो संसकार हो रहे हैं अंतिम संसकार वो बिना मंत्र के हो रहे हैं लोगों को पता तक नहीं है कि दा संसकार कैसे करना है या कैसे की जाती है आज काल तो शव उठाने के लिए भाड़े पर आदमी बुलाने पड़ते हैं इतने धनी है धन कमाया लेकिन जन नहीं कमाया लोगों को नहीं कमाया लोगों का संबंद नहीं बनाया बस अपने अकेले रहे खाये पिये मर गए और जब उनको शव उठाने का समय आया तो कोई चार व्यक्ती भी खरीद के बुलाने पड़ रहे हैं हमने किया ऐसे सब है पैसा भरा पुरा है लोग नहीं ना किसी से संबंद है और ना ही कोई परिवार में ऐसा व्यक्ती है जो लोगों से संबंद बनाता हो अच्छा संबंद रगिष्टे और विवार बनाता हो कि लोग उसके लिए आए जीवन में हर एक कारे से पैसो के लिए नहीं करना चाहिए कुछ कारे समाज की सेवा के लिए करना चाहिए और ये समाज आपने अगर उनके लिए अच्छा किया है तो ये लोग भी आपको भूलेंगे नहीं इसलिए निश्काम सेवा करने की भावना रखिए केवल धन मत कमाईए लोगों को भी कमाईए जितना आप लोगों को जोडेंगे जितना आप लोगों को अपने साथ अपने जीवन में जोड लेंगे उतना ही आपके जीवन के अंत समय में के सभी लोग आपका साथ देते हैं हम लोग जब जनम लेते हैं तो भी हमारे साथ परिवार होता है जब मृत्य होती तो भी हमारे पास परिवार होता है जिस समय हमारा जनम हुआ था उस समय जितने लोग थे न वो जो लोग थे न वो मृत्यू के समय वो लोग नहीं रहते हैं पूरे बदल चुके होते हैं पर वहां से लेकर के यहां तक के चक्र में यह संसार में आपने कितने अच्छे कर्म किते हैं कितने अच्छे विवहार किये यही उसका परिणाम सुरू पहें इसके लिए कितने लोगों के मृत्ति होती है तो इतनी भीड उमड पड़ती है कि पुलीस को बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन निकालने पड़ते हैं कि आप ऐसे जाएए वहां से जाएए ये मत कीजिए वो मत कीजिए क्यूं क्यों कि ये कोई ऐसा विक्ति की मृत्त करने में आगे बढ़ता है तो अंतिम संसकार एक ऐसा संसकार है जिसकी विधी बहुत महत्तुपूर्ण है और आज के समय उसकी कोई विधी नहीं हो रही है ये एक आत्मा की गती प्रारंबक होता है यहां से प्रैवल चालू होता है अब वो यहां से कहां जाएगा उसको द मतलब ह होता है वन पॉइंटक्स hardest किलोमेटर यानि कुछ 11 साड़ी 11 यानि एक किलोमेटर एक योजन होता है और ऐसे आठ सौरी आठ योजन होता है शमा कीजिये मतलब लगवक कुछ 40 50 60 किलोमेटर का एक योजन होता है और ऐसे मैं कुछ गड़बड बोला ना इसा हाँ एक योजन मतलब होता है तो यानि साड़े ग्यारा यानि एक योजन हो गया राइट तो ऐसे कई सो योजन क्रॉस करने पड़ते हैं यमराज जी के पास जाने के लिए कितने लोग क्या कहते हैं पता हैं कि अरे यमराज जी के पास कौन जाता है कौन नहीं जाता है हमने थोड़ी देखा है कोई भी व्यक्ति कैसे मरता है न उससे decide हो जाता है कि वो यमपूरी गया है या नहीं गया यह सब शास्त्रों में है जो व्यक्ति मुक्त हुआ या नहीं हुआ यह भी पता किया जा सकता है लेकिन यह प्रमाणित नहीं है यह प्रमाणित नहीं है ऐसा ठपा नहीं लगा है लेकिन हाँ वो significance बोलते हैं उसको कुछ क्या कहते हैं उसे हम कुछ उसके लक्षन दिखाई देते हैं लक्षन प्रतीत होते हैं कि हाँ इससे उसकी मुक्ती हुई होगी तो एक बार हम लोग ने भक्तियर सामरित महाराज से बात की महाराज से पूछा कि महाराजी क्योंकि अंतिम संस्कार हमारे सतक्रे सार्दिपिका में नहीं लिखा है तो महाराज इसे ये प्रश्ण किया गया कि महाराज ये अंतिम संसकार हम भक्तों के लिए करे या नहीं करे तो महाराज ने ये ही प्रश्ण किया कि ये कौन निर्ने लेगा कि विक्ती भगवत धाम गया या नहीं गया है अगर भगवत धाम नहीं गया है तो उसकी विदी आवश्यक है और भगवत धाम गया तो उसकी आवश्यकता नहीं है लेकिन जो भगवान का भगता है वो अगर गया है तो उसकी कुछ विदी तो होनी चाहिए तो जबकि गुपाल बट्ट को सौमे ने लिखा है कि जो भगवान का भगता है उसके लिए कोई विधी करने के आवशकता नहीं है क्योंकि उतो भगवत दाम गया जो भगवत दाम गया उसके विधी तो होती नहीं पर हम सभी कैसे निरने लेकि ये भगत भगवत दाम गया ये भगत भगवत दाम नहीं है ये कौन डिसाइड करेगा तो इसके लिए अंतिम संसकार बहुत आवशक है बहुत आवशक है और इसके लिए क्रिया अच्छे से होनी चाहिए तो अब मैं पहले आपको बता देता हूँ विधी क्या होती है आप विधी लिख सकते हैं सबसे पहला है कि जब भी किसी व्यक्ति की मृत्ति हो मरनासन व्यक्ति की मृत्ति हो तो वहाँ बैट करके भगवत गीता का पाठ भागवत के मंत्रों का हरी नाम विश्नु सहस्र नाम, राम रक्षा स्रोथ भी कर सकते हैं जब हमने किसी के लिए कुछ किया हो हम आफिस जाएंगे कोई मर रहा हो और हम बोलेंगे प्रभुजी ठीक है जब सब हो जाएगा तो मैं आ जाओंगा मिलने के लिए तो आपके भी एक दिन हमारे भी मृत्ति होनी है तो लोग भी ऐसे ही खेद जता देंगे हम प्रार्थना कर लेंगे जाना चाहिए समय निकाल के कोई अंतिम खशन अगर आपको बुला रहा है तो समय निकाल के जाए लोग नहीं जाना चाहिए लोगों के पास समय नहीं लेकिन समय निकाल करके और लोगों के कल्यान हितु हमें कुछ समय निकाल के उनके कल्यान हितु जाना चाहिए सबसे पहला है मरनासन व्यक्ति के लिए कुछ करना चाहिए तो यह है भगवान के नाम का जब उससे करना चाहिए आपको जब डिकलेर हो जाए कि इसकी मृत्ति होनी है तो ये सब विदी होना चाहिए उसके अलावा जब भी हो सके जहां पर कोई मृतक व्यक्ति की मृत्ति लगभग होने के तय है मतलब मालू पढ़ता है न डॉक्टर डिकलेर कर देते चार गंटे हैं छे गंटे हैं दस गंटे हैं तो उतना समय हमें एटलिस मिल जाता है कि हम उनके लिए कुछ योग्यकारे करें तो उस समय उनके लिए हरिनाम चादर, महा गारलेंड और साथ में महा प्रशाद, चर्णामरित, गंगा जल ये सब रखा जाना चाहिए यानि उसके पास उसको पिलाना चाहिए ये भी बहुत बड़ा सभागी की बात होती है कि किसी को जीवन में चर्णामरित मिल जाए शालिगराम जी का चर्णामरित मिल जाए या किसी मंदिर के चर्णामरित प्राप्त हो जाए या हरिनाम चादर उसके उपर रखा जाए कंठी उसके गले में हो उसके अलावा तुलसी उसके मुख में कोई डाले भगवान का नाम उसके कानों में सुनता रहे यह बड़े सुभागी की बात है ऐसी मृत्तियों बड़े भागे से मिलती है तो यह जो संसकार है यह उस समय मरनासन व्यक्ति के लिए करना चाहिए अभी आपको यह सब मैं बता रहा हूँ कि अगर किसी की मृत्ति हो गई तो हम खुद भी लीड कर सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं है कि बस हमें कुछ पता नहीं है आप लोग बस किर्टन करो ऐसा नहीं है यह सब विदी आप लीड लेके सामने से आगे बढ़ करके बोलना चाहिए प्रभुजी आप यह किजे, प्रभुजी आप यह किजे माता जी आप यह किजे आप ओर्डर दे करके वो काम किजे क्योंकि उस समय लोग इतने दुखी होते हैं उनको कुछ सुझता नहीं है आप यह मत सुझे कि यह सीनियर डिवोटी हैं, जुनियर डिवोटी हैं आप जाएए उनको help कीजिए, उनकी साहिता कीजिए और वो बड़े प्रसंद होंगे अगर आप उनकी लिए ऐसी साहिता करते हैं इसलिए समय निकाल के जाएए तो मरनासन जब यक्ति मृत्यु के कगार पे होता है तो उसको बैट के फोन नहीं करना चाहिए अरे पहचानो यह देखो कौन है, अरे जानो यह कौन है अरे देखो देखो यह मिलने आ, यह देखो तुमारा पोता यह देखो तुमारी पोती है ये सब नहीं करना चbenूँ है अब वो मरने के ककार पे उसको वहीं सी बुद्धी नहीं है और आप उसको आखरी बार देखलो आखरी बार सुनो इतने साल तो देखा सुना ना क्या हो इनका दर्शन लेके कुछन ता हम जाने वाले हां भगवान का दर्शन होना चाहिए, हो सके तो शालिक राम जी का दर्शन कराओ, रादा गोपिनाजी के विग्रहों का दर्शन कराओ, यह सब कराओ, इन लोगों का दर्शन कराओ, उन से फोन पे बात करवाते रहते हैं, तो यह सब नहीं होना चाहिए, जितना हो सके, जब भी हम लोग करें कम से कम सभी के नाम का वो भगवान के नाम स्मरण इत्यादी हो चड़ना मृत हो जलो यही संसार का सबसे बड़ा बोलते हैं न उपलब्दी है कि उसको अंत समय में यह सब प्राप्त हो जाए यह बहुत बड़ी उपलब्दी है उसके लावा अगर जब किसी व्यक्ति की मिर्क्ति हो जाए तो क्या करना है यह भी महत्वपूर्ण बात है इसे लिखिए कि पहला है कि अगर कोई पुरुश है तो उसको स्नान करा करके अच्छे से इस्त्री है तो उसको स्नान करा करके उनको नए वस्त्र धालन कराने चाहिए नए वस्त्र पुरुष है तो उसको धोती, कुर्ता या आजकल कुर्ता पैजाम है पहनाते हैं लोग तो वो भी ठीक है लेकिन पैंशट तो नहीं पहना चाहिए और इस्त्री है यदि सुहागन इस्त्री है तो सुहागन इस्त्री को चाहिए कि वो उसको श्रिंगार करके उसका दास अंसकार हो सुहागन इस्त्री के यदि मृत्य हो जाए तो उसको पूरा मांग में सिंदू लाल साड़ी या हरा साड़ी ऐसा पहना सकते हैं और साथ ही उसको पूरा शिंगार करके उसको विदाई देनी चाहिए और यदि विद्वा इस्त्री हो तो उसको सफेद साड़ी पहना करके उसकी विदाई करनी चाहिए इन सभी के उपर आप हरिनाम चादर रख सकते हैं हरिनाम चादर यदि जलाना चाहे तो जला भी सकते हैं इसमें कोई प्रश्ण नहीं है क्योंकि बहुत सारे भक्तों का प्रश्ण होता है कि हमने हरी नाम चादर लगाये तो है अब क्या करें उसको उतारें कि नहीं उतारें क्योंकि उतारेंगे तो वो अशुद्ध है और नहीं उतारते हैं तो हरी नाम जलाना ये भी ठीक नहीं लगता है पर ऐसा नहीं है वो हरी नाम है और भगवान की किरपा है हरी नाम चादर जलाये जा सकता है कुछ बखलोग फिर भी नहीं जलाते हैं तो वो उनका चॉईस है कोई बात ने लेकिन जलाया जा सकता है लेकिन ये सिर्फ भक्त के लिए बोल रहा हूँ कोई वैश्नो विर्ति नहीं है उसके जीवन में और आम उसके पर हरिनाम चादर डाल के जलाएंगे तो ठीक नहीं ये सिर्फ वैश्नो के लिए बतारो हाँ ये कोई और वेखते हैं तो आप नॉर्मल उसके उपर साधा कपड़ा भगवान का अरपन किया हूँ महाप्रशाद जैसा कोई कपड़ा और रख करके जला सकते हैं लेकिन हरिनाम नहीं लेकिन जलाना ये कोई शब्द नहीं है वास्तों में ये अगनी को दान कर रहे हैं मतला आहुती दे रहे हैं तो आहुती हम क्या करते हैं भगवान को अरपन किया हूँ महाप्रशाद भी अगनी में अरपन करते हैं तो भगवान ने अलड़ी खाया है और अगनी में भी उनको थे सकते हैं के लिए महाप्रशाद का प्रयोग होता है उसी प्रकार कंथी माला भी आप जला सकते हैं हैं सुखी तुलसी जलाई जासकती हैं तो सुखी तुलसी जला सकते हैं तुलसी का जब माला हो तो उसको जला भी सकते हैं या रख भी सकते हैं उनकी याद में आपके उपर निर्वर करता है जिसकी मृतियों जो वैशनों है उनके मस्तक पर तिलक या हो सके 12 अस्थानों पर तिलक करना चाहिए माता जी प्रभर जी खोई भी हो उनके लिए तीलक करना बहुत आवश्यक है ये करना चाहिए देखे जब शव है ना शव को जब हम विदाई करते हैं उसके पहले उनको हर प्रकार से उनका सुद्धी करन करते है हर प्रकार से तो यह सब शुद्दी के लक्षण हैं हम लोग क्या करते हैं पздर पहन पहले स्टाते हैं कभी-कभी ऐसा body होता है जैसे करोना हो गया या किसी को cancer रहता है और उसका भाँ Tusty वहाँ पहले होता है कि वहाँ पहँदी आप खड़े नहीं रह सकते हैं तो ऐसे लोगों के लिए जल उनके पर गंगा जल पूरे शरीर पर चुड़क करके उनको नए वस्तर पहना सकते हैं हाँ अगर आपके पास संभावना हो यदि आप कर सके तो आप उनके शरीर पर वस्तर बदल सकते हैं इतना कर दीजे या यह भी कर सकते हैं कि उनको वस्तर उनके शरीर पर लपेट सकते हैं यह भी किया जा सकते हैं लेकिन जितना हो सके अगर आप उनको अच्छे से स्नान कराके शुद्धी करा करके उनकी विदाई करते हैं तो यह बहुत उत्तम होगी जो वैश्नों हैं उसके अब जब वहाँ दा संसकार करना होता है तो पांच किलो घी और एक किलो कपूर कितना भी मोटा बोडी हो कितना भी बड़ा बोडी हो ये पांच किलो घी और एक किलो कपूर में जल जाएगा इसलिए पांच किलो घी अच्छा शुद्ध घी लाईए और उससे दहा संसकार कराईए और एक किलो भीम सैनी कपूर आता है अब आप देखेंगे भीम सैनी कपूर कैसा होता है तो ये ऐसा होता है कुछ लोग को देखके शक्कर लगता है एक जगा एक आदमी बोल रहते है रहे प्रभु जी आपने पूजा में इतना सारा शक्कर क्यों रखा है मैंने बुला शक्कर जलता भी है ये ज़र शक्कर है शक्कर नहीं है आप इसको ऐसा तोड़ेंगे और इसको ऐसे करेंगे न ये देखेंगे पूरा पाउडर हो जाता है और इसको आप चहरे पे भी लगाईए फुल बॉडी में ऑक्सिजन भर देता है इतना शुद्ध है ये वनस्पती है अउशदी है तो ये वाला कपूर से जलाईए वो जो कपूर जलाते है न टिकिया वाला वो टर्पन्टाइन केमिकल होता है वो पेट्रोलियम प्रोड़क्ट होता है वो नहीं जलाना चाहिए उसे एन्वारिमेंट में अशुद्धी आती है कार्बन निकलता है ये जलाने से ऑक्सिजन निकलता है तो कभी भी पाँच किलो शुद्ध घी लाइए बिलोंगी मिले तो सबसे सरवाधी कुत्तम है देखें लोग क्या करते है न अचकर पाँच किलो गी अगर आज एक किलो का प्राइस पुछेंगे तो 2000 रुपए किलो मिलता है तो 10,000 रुपए का घी हो गया फिर ये भिमसेनी कपूर भी एक किलो लेने जाएंगे तो 2,500,000 रुपए, 3,000 रुपए किलो आता है तो लोग बोलते हैं अरे हम 15,000 रुपए सिर्फ जलाने में लगाएंगे अरे जिसने जीवन भर साबून से इस शरीर को रगड़ा है जिसने इस शरीर से तुमें धन दिया जन दिया, लोग दिये क्या नहीं दिया उसके लिए तुम 10,500,000 रुपए खर्चा करने के लिए सोचते हो हाँ जो गरीब है मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ पर लोग इतने भी गरीब नहीं है कि वो 10,500,000 रुपए इसमें नहीं खर्चा कर सकते बर ये केवल एक मानसित्ता है पैसा नहीं खर्चा करना है उनको लगता है वेश्टेज है ना तो वेश्टेज के उपर क्या खर्चा करना इतना तो हम गरीब को दे दें अरे इतना गरीब से प्रेमें तो देता नहीं हो करो ना हर महीं न वो तो देते नहीं हो जब दाहत संसकार की बात आए भगवान की बात आए तो उनको गरीब गियाद आती है आजकर ये बहुत सारा प्रचलन जलाभी इसमें बहुत सारी बाते आपको मैं बताऊंगा कि आजके एंजियोज आजके बहुत सारे ऐसी संस्था हैं जो हमारे धर्म के पीछे इतनी लग चुके हैं कि आपका अंतिम संसकार में डंक से नहीं होने वाला है ये भी बात सोच के रखिए इसके लिए प्रयत्न शील हो जाईए बहुत परिस्थिती हमारी खराब हो चुकी है आप जब तक हम अराम से अपने घर में हैं बस अभी तक हमको लगता कुछ नहीं है बाहर निकलेंगे तो आज की परिस्थिती ऐसी बन चुकी है कि हम अपने ही नियमों का पालन स्वयम भी नहीं कर सकते इतने नियम अंपर लागू कर दिये गए उनमेंसे एक नियम है दा संसकार आप लकडी पर मत कीजिए मशीन में कीजिए लकडी पर मत जलाओ क्यों लकडी पर जलारो इतने वन कट रहे आप जो tissue paper use करते हो आपको क्या लगता है वो plastic से बनता है वो पेड़ों से बनता है वो भी उसमें कई gallon पानी खर्च होता है साथ में उतना ही वो काटे जाते हैं और वो tissue paper बस ऐसे खा के जुटा खा के फेक देते हैं इसके लिए आप पेड़ काटते हो तब आपको पेड़ों संसकार करना हो तो आपको पेड़ों की याद आती है तो आज की NGOs में ऐसे कई NGOs हैं जो काम कर रहे हैं कि वो लोगों को बड़े प्यार से सिक्षा देते हैं कि देखिए अगर आप ऐसे करेंगे तो यह दहा संसकार करेंगे तो इससे environment में बहुत सारे carbon आएंगे अशुद्ध पर कर दीजिए तुरन शरीर भी जल जाएगा और पेड़ों का नुकसान नहीं होगा देखिए कुछ चीजों के लिए हमारे शास्त्रों ने बताया है कि पेड़ काटना पड़ता है पत्ते तोड़ने पड़ते हैं कुछ चीजें करनी पड़ती है क्योंकि वो विशेश क्र फड़ूरीया के लिए हायर परपस के लिए करना पड़ता है तो यह इतना अगर पेड़ों से प्यार है तो ट्रिश्व पेपर को बंद कराऊ बें कराऊ ना अगर आपको इतना प्रेम है लकडी से जब हमारा यग और यह होता है न तो लोग बोलते हैं अरह इ अब वेस्ट कर रहे हैं ये शब्द बोलते है लोग हम शिव जी को दूद चडा है तो कितना प्रश्ण होता है üç ऩह शराब पूते तब इनको याद नहीं की कोई चिंता नहीं है लेकिन अगर आप दा संसकार करेंगे एक शरीर जलाएंगे जो हमारे संसकारों का एक अंग है उसके पर बहुत बड़ा प्रश्ण उठाये जारा आज के समय तो इस चीज के लिए आप लोग को थोड़ा आगे आना पड़ेगा बोलना पड़ेगा कि नहीं यह फैक्ट है यह हम करेंगे यह हमारा विदान आपको पता है विवा में अक्षद छोड़ते हैं न हम लोग महराष्ट्र में या साउथ इंडिया में अक्षद फेकते हैं तो एक कंपनी है अब वो कंपनी का मैं नाम इसलिए नहीं लेड़ा मेरकोस का प्रोमोशन नहीं करने तो वो कंपनी क्या बोलती है पता है कि अरे आप यह चावल फेकते हैं यह वेस्टेज होता है इससे अच्छा इतना चावल आप हमें दीजे हम गरीबों को बाटेंगे अरे जैसे ही हमारे धर्म की बात आएगी तूरंद इनको एंवार्मेंट की याद आती है तूरंद इनको सारे दुनिया की चिंता होने लगती है यह सब एक शडियंत रहे हम अपने धर्मों को भूल जाए नश्ट कर दिया जाए और आपको पता है चलो क्लियर शब्द में बोलत कर रहे हैं लेकिन उनकों पर कोई objection नहीं होता लेकिन जो हम हमारी संस्कृति की धर्म की बाते करते हैं तो उसके पर बहुत सारे प्रशन उठा दिये जाते हैं और इसके उपर कोई बोल नहीं रहा है और जो बोलना चाहता है उसकी आवाज कुछल दी जाती है दबा दी जा क्योंकि जब तक आप बोलेंगे नहीं तब तक लोग आपको छोड़ेंगे नहीं इसलिए बोलना पड़ेगा बोलिए आज का यूग है बोलना आज का यूग है आप कैमेरे के आगे बोलिए यह इतना सा कैमेरा जो आपके सामने दिख रहा है बहुत बड़ा-बड़ा काम क और आपको भी एक दिन मजबूर किया जाएगा कि इलेक्ट्रिक में जाके जलाईए आपको मजबूर किया जाएगा आज आप मानो या नहीं मानो आपको मजबूर किया जाएगा और क्यूं लकडी में दास अंसकार करना है उसके लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि जो घी होती है कपूर होता है और जो दाह संसकार होता है वो अगनी लकड़ी के द्वारा होती है मशीन के द्वारा आप रोज भोजन करेंगे न तो आपको कैंसर तूरंट पकड़ लेगा आप रोज ओवेन में खाना पका के खाते हो गया लेकिन हमें जब हमारी बात आएगी तो आप environment की बात भी याद आती है लेकिन जब हम अपने संस्कृति की बाते करते हैं तो बोलते हैं वेश्टिज है तो कृपिया इस बात को आप लोग ध्यान रखिए कि मशीन में आग लगा करके दा संस्कार करना ये कोई बुद्धी मानी इसलिए नहीं है क्योंकि हमारा जो संस्कार है उसमें लकडी पर शरीर को रख करके जलाने का विधान है कुछ लोग इसमें ये प्रशन उठा सकते हैं अगर हमने उसमें जला दिया तो कुछ प्रॉब्लम है गया कोई प्रॉब्लम नहीं है बस बात इतनी है कि ये एक विधान है और कुछ विधान अंदर विश्वास नहीं होते लकडी जो जलती है ना उसके साथ-साथ पूरा شरी राख में परिवर्तित होता है क्योंकि मिट्टी है से अगनी मिट्टी बनके पूरा समापन होता है लेकिन जो उसमें जो राख जलती जो मशीन में जलता है ना उसमें तो हडडी भी नहीं बच्टी तो यह जो अस्थी विसर्जन का वातवरन है वो तो हमारे में खतम हो जाएगा अस्थी मिलेगी नहीं वो पूरा बर्ण हो जाता है एक साथ और वो उसमें राख नहीं मिलता है वो केवल पाउडर जैसा कुछ चीजन निकलते हैं वो हमको दे देते हैं उसमें अस्थी नहीं होती है तो अस्थी विसर्जन का पार्ट खतम हो गया तो लोग क्या कहते हैं कि अरे शरीड पूरा जलता नहीं न इसलिए अस्थी बचता इसलिए अस्थी को जलाने के लिए अस्थी को इसलिए डुबाते हैं हम लोग ऐसा नहीं, यह सब point है ही नहीं अस्ती विसर्जन का एक अपना कारण है अगनी जलाना एक अपना एक कारण है और यह सब का एक शास्त्रिक महत्व है इसलिए दा संसकार में लकडी पर शरीड को रख करके जलाना चाहिए आप अगर अगनी में होते देते तो किस पर देते हैं लकडी रहती है ना जलती है या गाय के कंडे होते हैं उस पर जलाईए अगर लकडी से नहीं जलाना है तो गाय के कंडों से भी जलाया जा सकता है इसलिए गायों का भी रक्षान कीजिए गाय को बचाईए, तो गाय के गोबर से जो उपले बनते हैं, हजारों संख्या में उपले लगाईए, उनको जलाईए, उससे भी पुरा शरीर जल सकता है, ये भी संभव है, लेकिन फिर भी उसमें लकणिया लगती है, तो ये एक पार्ट है, जिसमें हम लोग अंतेष्ठी क कराते हैं, उसमें वहाँ पर करव्यादम नामक अगनी का अवाहन करते हैं, उस अगनी में आहुती देते हैं, उसी अगनी से फिर वह शरीर को कराया जाता है, और उनका दासंसकार होता है, तीक है, ये एक बात है, और ये अंतेष्ठी जो है, ये सभी व्यक्ति के लिए की जाती है, एक्सेप्ट सन्यासी इसको छोड़ता है, बाकी हर एक व्यक्ति के लिए दासंसकार होता है, अभी आपको एक इंसिडेंस बताओ, मैरे इसकौन की ही, कि हमारे जो गुरु महराज हैं, परमपज्य राधा गोईंद को समय महराज, उनके एक शिश्य वे जिनका सन् जाती है, ठीक ठीक, छे महीन होगा थे ना परमपज्य राधा, तो आपको पता है, तो उनको गुरु महराज के आगे सबने प्रश्न किया कि महराजी क्या करें, इनके शरीड को समाधी दें या जलाएं, तो महराजी ने आग्या दिया कि नहीं इनको जलाओ, जबकि सन्यास ले कर गए किसी का धासंसकार नहीं होना चाहिए, तकि गुरु महराज ने उनको कहा कि जलाओ, उसके कई कारण थे, उनमें से एक कारण ये भी है, कि अगर जो सन्यासी होता है, उसका समाधी बना दिया जाए, और उस समाधी की कोई सेवा भविश्य में नहीं करेगा, तो सन्यासी के लिए ठीक नहीं रहता है, इसके लिए उनका जो सन्यासी होते हैं, उनको भी एक समाधी स्थल ऐसे शित्र में बनाया जाए, जहां पर फिर उसके अपर कोई खेती जुताई नहीं हो, ऐसा है, इसलिए आप व्रिंदावर में देखे, गो स्वामियों का जब हम र समाधी बनाना और उनके लिए करना, यह सब यह कोई शाधरन चीज़, मैंने कहा ना, हम लोग सिफ कमरे में बैटें, इसलिए मैं मालूम नहीं पड़ता कि आगी की दुनिया क्या है, हम लोग घुमते रहते हैं और हमें रोज एक एक नहीं चीज़ें मालूम पड़ता है, चाहिए भी हो रहा है, तो सब चीज़ के लिए बड़ा जगड़ा करना पड़ता है, बहुत सरी बाते करनी पड़ती है, तब जाकर के एक वस्तुव हमें प्राप्त होती है, तो इसलिए दासंसकार बड़े सही रूप से होना चाहिए, महत्वपूर्ण है, दासंसकार में आगे भी आता है कि पिंड़दान ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो पिंड़दान ये सब के लिए होता है, चाहिए जो केवल सन्यास्री को छोड़के सभी के लिए पिंड़दान होता है, चाहिए ब्रुमचारी हो, ग्रियस्त हो, वानप्रस्त हो, यदि किसी बालक के मृ जब तक उसके दाथ न निकले हो, तो उसका दायस अंसकार भी नहीं होता, उसको जमीन में गाढ़ दिया जाता है, यदि दाथ निकल गया हो, लेकिन उसकी आयू ज्यादा ना हो, 10-12 वर्ष के अंदर की बच्चा हो, तो उसका दास अंसकार होता है, लेकिन उसके लिए केवल दूद का दस दिन के बाद कुछ बच्चे को दूद बाट दिया जाता है उसी से उसका पुरा संसकार माल लिया जाता है तो यद यद आचरती स्रिष्ठा श्रिचतिनमा प्रभू श्री राम इस लोगों ने भी पिंड़ने दान किया शाद किया जैसे ही श्री राम जी को पता चला कि दृष्ठा महराज की मृत्ति हो गई उन्होंने शरीर त्याक कर दिया है तो तुरंट उन्होंने पहला काम किया जाकर के नदी के पास में बैटके पिंड़न किया अपने पिता के नाम से पिंड़न किया अब यहाँ प्रश्ण यह है कि जब भगवान जिसने राम राम बोल करके शरीत यागा है जो खुद राम का पिता है और राम स्वयम भगवान है उनको क्या वशक्ता है पिंड़न करने का क्या वो शक्ता है चैतने महाप्रभू जिनने कोई जिसका कोई काम नहीं है चैतने महाप्रभू ने केवल हरी नाम हरी नाम हरी नाम का प्रचार किया फिर भी चैतने महाप्रभू ने का कि बई कोई नियम नहीं है कोई नियम नहीं है लेकिन फिर भी उन्होंने एक नियम का पॉलन किया श्राद करा है तो यद यद आचरति स्रिष्ठा जो स्रिष्ठ पुरुष जो कारे करते हैं हमें भी वही कारे करना चाहिए तो इसलिए जो स्रिष्ठ आचारि हैं उनके बहुत सारे लक्षन मिलते हैं और भी गौडिय परंपरा में भी आप देखते होंगे कि कौन से थे हैं? गदार अरे ये अद्वेत आचारे ना? वो उन्होंने अपने शाद कराया था हरिदास ठाकुर को? अद्वेत आचारे तो उन्होंने भी शाद कराया था तो शाद में तो उन्होंने हरिदास ठाकुर को भोजन के लिए बिढ़ाया था आप सोचिए ऐसा तो नहीं है कि हम कुछ बाहर का out of context बात कर रहे हैं हमारे परंपरा में भी लोग अपने पिता माता के लिए शाद करते हैं और शाद करना चाहिए इसमें बुराई क्या है अपने माता पिता के लिए शाद होना चाहिए अरजून भगवत गीता में बोलते हैं कि लुप्त पिंड़ा दको क्रिया यदि वर्न संकर पैदा होंगे तो पिंड़दान लुप्त हो जाएगा जो आजकल हो रहा है आजकल कोई पिंड़दान नहीं करता अपने माता पिता का पिंड़दान नहीं करते हैं उनको लगता है कि बस हम लोग कुछ उनके नाम से दान कर दिये और कुछ कहें किसी गरीब को खिला दिया मिलेगा अपने मन की च्छाओं से हम रूल को फॉलो करके उसका रिजल्ट नहीं ले सकते हम मन से एक्जाम दे दें और पास हो जाएंगे ऐसा नहीं हो सकता तो इसके लिए नियमों का पालन होना चाहिए इसलिए पिंड़दान से कभी भी आप मुख मोड़िये अपने मुख को दूर मत कीजी क्यारे हम पिंड़दान नहीं करेंगे अरे हमारे उन्होंने नहीं का है हमें मना किया गया है एक कोई ऐसा नहीं कर सकता जिसको या तो शाद के बारे में पता नहीं है वही मना कर सकता है अन्यता जिसको इनके बारे में पता होगा न वे हर एक व्यक्ति पिंडदान अवश्य कराएंगे इसलिए पिंडदान बहुत महत्वपूर्ण है हर एक व्यक्ति को अगर वो अपने माता पिता का सम्मान करता हो तो उसको शाद करना चाहिए जब रावन की मृत्ति हो गई तो विभीशन जो था वो कह रहा था कि मैं अब इनका कुछ नहीं करने वाला मैं इनका कुछ नहीं करने वाला प्रभुश्री राम बोलते हैं नहीं नहीं इनका शाद तो कीजी रावन का शाद विदिवत कीजी तो विविशन जे तो है कहते हैं अरे इसने कौन सा अच्छा काम किया कि मैं इसका शाद कराऊ कौन सा अच्छा काम किया बताओ तो सबसे महत्वपूर्ण है कि जब भी किसी व्यक्ति की मृत्ति हो जाए तो उसकी जितनी पुराई हैं उसको छोड़ करके उसकी एक अच्छाई ये देखनी चाहिए कि यह एक शुद्ध एक महान अच्छा व्यक्ति है ऐसा सोच करके उसका दास संसकार करना चाहिए इसलिए हमारे जब किसी की मृत्ति होती है तो लोग एक मिनट के लिए रुख जाते हैं वे कितना भी महत्वपुण कारे उसके लिए रुख जाते हैं क्यूं? क्योंकि जब किसी की मृत्ति होती है तो उसको एक भला व्यक्ति मान के उसका पूरा संसकार होता है इसलिए ये संसकार आती आवशक्त है तो श्रील भक्ति सिद्दान सरतजी ठाकुर जी के तीन शिश्य द्वारा दी गई विदी ही कुल पुरोईत अता स्थाने पुरोईत चरतरवान पुरोईत के मार्ग दर्शन के नुसार देशाचार और कुलाचार के अनुसार ये लोग पूरा शास्तरिक विधी करवाते थे पुरानोक्त विधी के अनुसार दिया गया है हम लोग ने एक पुस्तक भी निर्मान किया है भी समय में लाया नहीं तो आज अपने वैश्नों लोगों के लिए भी हम कितना नियम कर सकते हैं पुरानोक्त विधी जो अभी हमारे टॉपिक आया था वेदोक्त विधी और पुरानोक्त विधी वेदोक्त का मतलब होता है जो ब्रामण रहे हैं जिनोंने वेद का अध्यन किया है उनके लिए वेद युक्त शाद्द कराया जाता है लेकिन जिनोंने वेद का जादा ये नहीं लिया अपने जीवन में पर वे भक्ती कर रहे हैं तो उनके लिए पुराणोक्त विधी होती है वैसे पुराण क्या है वेदों का एक अंग है तो लगबग वैसा ही माना जाता है क्योंकि जो ब्राह्मन होते हैं उनके लिए ये सब वेद विधी होती है लेकिन जो ब्राह्मन नहीं है उनके लिए पुराणोक्त विधी होती है और आज के युग में इतने कोई महान ब्राह्मन है नहीं कि हम उनके लिए विदोक्त विधी कर पाएं करने वाले आज भी कराते हैं लेकिन जो कराते हैं उनके लिए उन लोग ने कभी वेद पढ़ा ही नहीं, कभी हाथ भी सपर्ष नहीं किया है, तो इसके लिए उनका कराना चाहिए जो वेदों का खुब पालन किया हूँ, तो पुरौनोक्त विदी के अनुसार हम लोग कराते हैं, सर्वसाधरन विदी किया है, प्रायश्चेत, दहान, अस्थी संचयन, और मात्र शरीर से संबंदित, देखें तीन इसमें प्रकार बता है, पूर्वक्रिया, मध्यक्रिया और उत्तरक्रिया, पूर्वक्रिया जैसे मैंने आपको बता है ना, कि क्या क्या करना चाहिए, तो उनके लिए दहान, इत्यादी, ये सब संसकार हो जाता है, दास संसकार के बाद में, उसकी जो अस्थिया निकलती है, उसको कैसे लेना चाहिए, उसके उपर भी शास्त्रों में नियम है, सबसे पहले क्या करना चाहिए, उसके लिए पंचगव्य तयार करना चाहिए, पंचगव्य में होता है, दूद, दही, घी, गोमुत्रा गोमय गोमय का मतलब होता है गीले गोबर का पानी उसको गोमय कहते हैं और बाकी चार वस्तु आप जानते हैं तो ये सब को एक बरतन में श्टील का कोई बरतन ले लिजे उसको मिक्स कर लिजे एक लिटर दो लिटर ऐसा बना लिजे उसको मिक्स करके और उसमें जब आप शम्शान भूमी जाएंगे जो आपके किसी भी परिवार के संबंदी के बृत्ती हुई हो तो उसमें से जितनी भी वहाँ पर अस्थियां होती है उसको पहले ले करके पानी में डुबाना चाहिए यानि पंचगव्य में उसमें डुबा करके निकाल करके फिर उसको एक मटके में या दूसरे बरतन में रखना चाहिए इससे क्या होगा उसका जो विश होता है वो निकल जाता है और फिर हम जब उसको पानी में विसर्जन करते हैं तो उससे किसी को हानी नहीं होती है ये देखिए हमारा शास्त्र है जो हड़ी में से जो विश रहता है उस विश को भी निकालने का उनके पास कला है और ये शास्त्रों में बताया गए है तो पंचगवे में शरीर अस्तियों को डुबा करके फिर उसमें से निकालके एक बरतन में रख करके उसको बान दीजिए जब भी किसी व्यक्ति की मृत्तिव हो जाए उसके चार दिन के बाद उसके अस्थियों को विसर्जन करना चाहिए चार दिन से लेके दस दिन में करवा लेंगे तो सबसे उत्तम है या तो फिर पूरे एक वर्ष के अंदर कभी भी उनका अस्थि का विसर्जन किया जा सकता है हम लोग जनरली नाशिक में अस्थि विसर्जन कराते हैं या हमारे पास बान गंगा है हम वहाँ पे अस्थी विले कुंड भी कहते हैं क्यों कहते हैं क्योंकि वहाँ पर आज सुबह अस्थियां डालो शाम भर में वो सारी अस्थियां पिगल जाती वो पानी की ये कला है उसका गुण है राम कुंड इसलिए आप देखेंगे नाशिक में बहुत सारे लोग, आप सोचो हो, धीन रात उसमें अस्थिया पड़ती हैं, तो उसका पहाड नहीं बन जाता होगा, अगर वो पिगलता नहीं होगा तो, या ऐसा भी नहीं कि बहुत फोर्स में पानी बहता है, नॉर्मल फोर्स होता है जो एक नॉर्मल नदी का जल होता है, जैसे गंगा का फोर्स आप हरित द्वार में देखेंगे, तो कितनी तेजी पे होती है गंगा, कि अगर आपने नहाते समय कर आपके हाथ से चेन छुड़ गया, तो आपका चेन कहीं और चलेगा, तो इसके लिए इतना वेग होता है, तब तो चलो अस्थिया बह जाते होंगे, लेकिन अस्थि विले कुंड इसलिए का गया, क्योंकि वहाँ पे नदी में, आज सुबाब डालें, शाम बर में अस्थि पिगल के समाप्त हो जाता है, ये राम कुंड की विशिष्टा है, तो ये पूर्वक्रिया, अस्थि, चैन और उनका ये होता है, फिर मात्र शरी से संबन देता है, अब जब व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है, तो हमें घर में क्या-क्या करना चाहिए, उसके भी कुछ नियम है, जब किसी व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है, तो उसके घर में, दास अंसकार करके आने के बाद, एक किशिड मुखी दिया जला के रखना चाहिए। आपर एक कटोरी में दूद कच्या दूद और एक कट्वुरी में पानी और उसको हर दूसरे दिन सुबह सुबह बदल देना चाहिए। और जब किसी की दिन को चुकी हो तो बारा दिन तक उसके घर में सूतक होता है तो उनको मंदिर नहीं जाना चाहिए गायतरी जप नहीं करना चाहिए और कोई अनुष्ठान कोई दान यह सब नहीं करना चाहिए दान भी नहीं करना चाहिए कि आप किसी को कुछ भी पैसे देते हो दान के रूप में तो वो नहीं करना चाहिए, वो पूरा बारा दिन के बाद ही दान करना चाहिए इसके लिए हमारे शास्त्रों में लिखाया है इथा शक्ति विवारिक का दरव्यधानिनहा सूत कांते अहमाचरिश्य जब सूतक का अंत हो जाएगा तब मैं यह दान करूंगा करूंगी तो इसलिए हम सभी को दान करने के लिए यह बताया जाता है तो प्रेत का श्राद दान विधी अब यह प्रेत श्राद जो आता है मतलब जब किसी की मृत्ति हो जाती तो प्रती दिन उसके नाम का पिंड़दान होता है प्रती दिन पिंड़दान किया जाता है तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि मान लिजिए आप पहले दिन दूसरे दिन पिंड़दान नहीं दे सकते तो सीधा दसवे दिन पर आप पिंड़दान कराईए जब किसी की मृत्ति हो जाती है तो उसके लिए दस दिन का पिंड़दान होता है तो हर दिन एक एक पिंड़ का आप दान करेंगे तो दस दिन में दस पिंड़दान हो जाता है पर उतने ब्रामण मिलना प्रती दिन वैसा करना यह सब संभव नहीं होता तो इसलिए भगवान ने एक नियम बता है कि आप दस्वे दिन पे पूरा विधी एक साथ कर लीजिए तो सब का उसमें शरीर निर्मान होता है थोड़ा वो स्लाइड को पीछे दिखाईए इस शरीर के अंग तयार होते है पिंड़दान से तो अब मान लिजे किसी के घर में मृत्ती हो गई और उसने पिंड़दान नहीं किया पिंड़दान ही नहीं किया तो उसको शरीर मिलेगा अब भगवत दाम नहीं गया है और उसका विधी कुछ नहीं हुआ है पिंड़दान भी नही अच्छा कुछ लोग क्या करते हैं बोलते हैं हम दूसरे तिसरे दिन में सारा विधी करवा लेंगे चलेगा क्या नहीं चलेगा वो शॉटकट नहीं है हर चीज में हम लोग शॉटकट मारने का प्रयास करते हैं नहीं चलेगा तो प्रेत का शाध और दान विधी यानि ये पिंड़ दान विधी ये सब बहुत महतोपूर्ण होता है और मात्र प्रेत आत्मा से संबंदित तो जब किसी की मृत्तिव हो जाती है ना तो जो दाह करता है जिसने दाह संसकार कराया है उसके अंगुठे के साइस के बराबर वो आत्मा का शरीर होता है जिसको प्रेत शरीर कहते हैं और वो पूरे बारह दिन तक उसी घर में भ्रमण करते रहते हैं इसलिए उस घर में सूत्तक माना जाता है इसलिए उस घर का पानी भी नहीं पीना चाहिए अब आप कहेंगे अरे हम तो वैशनों हैं वैशनों घर में जाके पानी नहीं पीए अरे वो सब बात सही है पर ये भगवान ने नियम बनाया है मैंने नियम नहीं बनाया है मेरा बात मान लो क्योंकि जो घर में जिसको मृत्ती हुई इसके घर में मृत्ती हुई है, उनके यहाँ वो अशुद्धी आ जाती है, वहाँ अगर आपने पानी पिया, तो आपको भी सूतक लग गया, अब जब तक आप स्नान नहीं करोगे, तब तक आपकी शुद्धी करन नहीं होगे, इसलिए शाद्ध करने के बाद, जब तक उनके घर में शुद्धी ना हो जाए, तब तक वहाँ पे भोजन, जल नहीं लेना चाहिए, हम एक बार एक बहुत धनी वेक्ती के घर में हम लोग गए थे, किर्टन करने, लेक्चर देने, तो मैं वहाँ जाकर के मैंने भी कुछ कथा किर्टन इत्यादी किया, तो हाँ बहुत सारे वरिष्ट भक्ते थे, और कुछ भक्त भी थे, तो मैंने उनको बोला कि देखो आप लोग यहाँ पे भोजन मत करना, पानी भी मत पिना, क्योंकि अब इनके यहाँ तीन-चार दी नहीं हुए, मृत्ती हुए, तो अच्छा नहीं है, तो एक भक्त ने मुझे क्या बोला, मालू मैं, प्रोजी मैं यह सब नहीं मानता, तो प्लीज मैं तो पानी पिऊंगा, मैंने बोला पीलो भई, फिर अब वो जो दूसरे सिनियर भक्ते वो तो भई, उनका उनसे परिवार से बहुत संबन्द जुड़ा हुआ था, तो उनको वहाँ से कुछ मजबूरी वर्ष्ट ग्रांड करना पड़ा, जबकि वो नहीं चाहते थे, और जिसको में मैंने मना किया कि आप मत पीजें, तो वो बोलता है कि नहीं, हम तो करेंगे गरगे, तो ये कारण है कि आपको पता भी नहीं है, आप अन्नेसरी अशुद्धी करन ले रहे हैं, और आप जहां-जहां सपर्ष करेंगे वो वक्ति अशुद्ध होगा, और ऐसे वक्ति किया दान लेना, ऐसे वक्ति किया जो भी है, अभी वो लोग हमें दक्षिना भी दे रहे थे, तो हम लोग ने मना किया नहीं, अभी आप मत दीजें, आप हम बाद में दे दीजें, तो कहीं पर भी किसी की मृति हो गई, अगर आपको उसने भोजन के लिए आमंत्रित किया है, तो कम से कम उसको पूछिए कि ये बारा दिन बीता है या नहीं, अगर नहीं बीता है, तो उनके आप प्रशाद लेंगे, तो आपको भी सुतक लग जाएगा, और ये नियम है, निय अगर परिवार में उनके ही परिवार जन की मृति हुई हो, तो उनको शिंगार नहीं करना चाहिए, बहुत शिंगार तो नहीं करना चाहिए at least normal ठीक है public आ रही है जा रही है तो ठीक है ठोड़ा बहुत और जो पुरुश है हो सके तो वो घर में ही रहें ज्यादा बाहर ना जाएं अब company या office है या business है ठीक है ठोड़ा बहुत समय निकाल के उनके लिए कारे करना चाहिए लेकिन जितना हो सके घर में रह जाता था है कि नहीं वैसे ही जब किसी घर में मृत्य हो जाती है ना तो सबको सील कर दिया जाता है तो ज्यादा घर से बाहर घुंबना नहीं चाहिए kisike party में नहीं जाना चाहिए kisike agree question में नहीं जाना चाहिए at least वो घर के जो संबंदी है जैसे मानली जी आपके घर में पिता की मृत्ती हो गई तो आप दो-चार भाई बैन हैं और आपके पिता जी के भाई वगेरा है उन सभी के लिए नियम लागू हो जाता है उनको यह सब नहीं करना चाहिए और जो घर में सूतक हो तो इस तरी पुरुष को यह संसर्ग नहीं क करना चाहिए ब्रमचर का पालन करना चाहिए उसके अलावा है दान भी नहीं करना चाहिए यग्य नहीं करना चाहिए मंदिर नहीं जाना चाहिए यह कौन सिक्षा देता है मंदिर नहीं जाना उसके अलावा यह भी सिक्षा दी जाती है कि आप खूब श्रवन कीजिए जब सूतक का समय रहता है तो गरुण पुरान सुनिए सबसे महत्वपुण है गरुण पुरान जितना हो सके सुनिए क्योंकि मैंने इतना प्रवचन किया गरुण पुरान पर इसलिए मुझे हमेशा उनके श्लोकाज उनके एक्जामपल याद आते रहते हैं और बहुत सुन्दर है गरुण पुरान आप उसको पढ़ेंगे उसमें भगवान विश्नु का प्रवचन है डाइरिक्ट जैसे भगवान भगवद गीता में प्रवचन किया है अर्जुन को उसी प्रकार गरुण को प्रवचन किया है उनके गरुण पुरान विश्नु भगवान का प्रवचन गरुण जी प्रश्न पुछते हैं भगवान विश्नु से सोचिए जो आदमे रोज उसका ड्राइवर हो तो उसको उस ब्वेक्ति के बारे में बहुत कुछ पता होता है हाँ और वो उसके सारी क्रियाओं के बारे में पता रहता है फिर भी गरुण जी भगवान विश्नु से नर्क के बारे में पूछते हैं और जब भगवान एक्स्प्लेन करते हैं तो गरुण जी उसमें लिखा है गरुण जी ऐसे कापते हैं ईसे पीपल के बिख Шके पते कापते रहतें कैसे यारी से हिलते ही रहते हैं ऐसे गरुन जी काप रहती करें बापर यह द्हुना गरुन जी ज시को पता है कि मुझे मुक्ति विक्ति क्या है मेरे लीह सोचें आप साक्षात बहगो उनके ऊपर बैटके गुम रहे वो गरुण जी प्रश्ण पूच करके घबरा रहे और भगवान मिवान लाश्ट में बोलते हैं अरे ये तो मैंने थोड़ा से बता है और सुनके क्या करोगे इतना भेंकर है ये गरुण जी का मतलब गरुण जी का पुद्धी हिल गया जब शुक्ति होना अरे इतना नरक बस होगया क्या करोगे उपरिशित महाराज घबरान है क्योंकि इतना भेंकर है ये तो जब आपको मृत्व हो जाएगी और आप गरुण पुरान सुनेंगे और हमारे शास्त्रों में बताये गया है कि तीन बार ही लोगों की बुद्धी खुलती है तीन बार पूरा ग्यान आ जाता है उरिजनल ग्यान उनके दिमाग में छप जाता है वो तीनी टाइम होता है जब किसी की मृत्तिव हो जाए जब वो शास्त्र सुने या जब वो बहुत बिमार हो जाए तीन टाइम उसका दिमाग बहुत एक्टिव रहता है हाँ संसार जूटा है हमें भगवान की भक्ति करनी है बहुत जब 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 रिलाजिशन आता है और जैसी ठीक हो जाता है ऐसे करते हम तो यह तीन समय बहुत ग्यान आता है इसलिए जब भी उस समय इसलिए हम लोग ने बहुत लोगों को प्रचार करके भक्ति में लाया है और वो गरुण पुरान के माद दिम से लाया है बहुत सारे लोग बहुत गीता कोर्स करते हैं हम गरुण पुरान कोर्स करते हैं क्यों वो सुन-सुनке लोगों में भावना आती है अच्छा यह भी है, यह भी यह भी है तो बहुत सरे हमें भक्त लोग बोलते हैं प्रपशी आप जाएंगी क्या प्रपश करना है हम बोलता है लाओ ऐसे जगई तो जाना है अंचे जहां किसी को कुछ पता तो नहीं है और यही एक आउसर है कि हतोड़ा मार दूआ एकदाम गरम गरम रहता है जैसा आकार बनाना जो बनाओ उनको इतना नरक के बारे में हम सुनाते हैं हम भी घबराने लगते बोलते हैं लेकि लाश्ट में फिर हम भी बोलते हैं कि देखो आपको इससे कैसे निकलना इसका भी सादर बताता तो उसको ऐसे घुमा घुमा के दो-चार दिन के बाद उनको हरी नाम का महिमा बताते हैं फिर उनसे अंत में हम संकल्प लेते हैं पैसा है हम महराज क्या लेंगे है उ हम्हां वचन दीची आप 22娘 बाला करेंगे तो हो गया और आज कितने सारे भक्त बने तो ये लेइंदा माधें Smith आप लोग भी गरुण पुराण पढ़िये और जाके प्रचार कीजिए और आगे है सब पिंडी करण के बाद पित्र शाद सद्गती प्राप्त करानी हितू यानि उत्तर क्रिया कहते है कि जब किसी की विदी दसवे दिन का एक विदी होता है पिंड़दान होता है फिर ग्यारवे दिन अगनी में आहुती दी जाती है और उसकी विदी होती है टोटल 48 पिंड़दान होते है तो जिसमें होता है 16, 16, 16 तो पहले जो ग्यारवां दसवे दिन में 10 पिंड़दान ग्यारवे दिन पर टोटल कितना होता है 16 दुना 32 वो पिंड़ दान होता है और तीसरे दिन 12 दिन में और 16 पिंड़ दान होते हैं और बाद में सब पिंड़ी करन होता है यानि पिता दादा पर दादा इसमें उनका मेलन किया जाता है उसको सब पिंड़ी करन कहते हैं और उसके बाद में आता है दान, तो खूब दान करना चाहिए, भर-भर के दान करना चाहिए, जब किसी की मृत्ति हो जाती है, तो देखें, नेक्ट श्लाइज में ही है, प्राइश्चित के बाद, यानि जब व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है, तो उसके बाद में उसके निमित्त दान करना बहुत हवश गुण अरोपे मतलब ये पात्र बोलते हैं और गुड नमक ये सब हैं बाकी गोदान में भी रिण धेनू उतकरांती धेनू मुक्ष धेनू पाप धेनू वेतरनी धेनू याने कम से कम पाँच गोदान करना चाहिए आज तो एक भी कोई नहीं करता है लोगों को हम बोलते गो गाय लेके आते हैं बोलते प्रभुजी ये गोदान आक्चली आपको गाय का दान करना चाहिए यह था शक्ती जीवन में एक बार गोदान अवश्य कर लेना चाहिए वो भी ओरिजिनल गाय चलती फिरती जो सांस लेती हो और उसका बचड़ा हो और उसके निमित वो जिस भ बड़ा नदी है सो योजन चोड़ा है बस इतना ही लिगा है कितना लंबा है यह नहीं लिगा है चोड़ा है सो योजन एक योजन मतलब आट माईल तो सो योजन लंबा चोड़ा सिफ वो नदी है उसको क्रॉस करने के लिए जब उसको हमको पार करना होता है तो वह गाय की पूछ पकड़ के ही क्रॉस कर सकते हैं जैसे आप वह बद्रीनाथ वगेरा सब जाएंगे तो देखो चेन होता है चेन के उपर में या वह खचर होता है उसके उपर लेके जाते हैं यहां से 10 किलोमेटर 18 किलोमेटर वह खचर कैसे चाहिए लोगों को अब जो 20-30 साल के लड़ के उपर जाते हैं तो वहां खचर नहीं चलता वहां गाय चलती है इसलिए जिसने अपने जीवन में गवदान किया है उसी को गाय वहां अपनी पूछ वो गाय का पूछ पकड़ता है और गाय उसको वह नदी क्रॉस कराती है तो क्यों नदी क्रॉस करना है क्योंकि वह जो नदी है न, वो कोई शुद्ध जल नहीं गिरता है वहां से, उसमें होता है पीब, रक्त, मल, मूत्र, हम इंडारेक्ली बोलें तो हमारे मुंबई का गटर, या उसे भी भेंकर, और भी उससे ज़्यादा वो उबलता हुआ रहता है, वो पान, तो जो लोगों ने गवदान न नहीं किया है, उन लोगों को वैतरणी नदी में गिरना पड़ता है, वो यमदूत ले जाकर तो उसको ठाके फेग देते हैं, अब लेकिन फिर भी उसको आगे नरक तो लेके जाना है, क्योंकि ये तो बीच में आता है, तो उसको क्या करते हैं, वहां पे कुछ फ्री सर्व उसा देता है, फिर उसको उड़ा करके वहां से नदी क्रोस कराता है, फ्री वाला है, इसको फ्री में गौदान नहीं करना है, उनके लिए ये सब रिका है, तो गौदान करना चाहिए, और कम से कम आप गौदान नहीं कर सकते, तो गाई के निमित्त हर महीने या यथा शक्त कुस्तोदान करते रहिए छोड़िये मत गवदान गाय के बिना हमारा जीवन नहीं है और या तो गाय को बचाओ या तो गाय वाले को बचाओ या जो गाय को बचा रहा है उसको बचाओ तो इसके लिए आज हमारे समाज में ऐसे बहुत सारे भक्त हैं जो गाय की सेवा के से जो लोग सुन रहे हैं सभी के लिए कि कम से कम आप गवदान कीजिए और सामने से आके गाय का दान कीजिए और गाय के लिए केवल गवदान ही नहीं होता है गाय के लिए हर महिने कुछ धन दीजिए पहले क्या होती थी गाय हमारे घर होती थी तो भी उस गाय को ले करके कि किसी ब्रामन को दिया जाता था तो ब्रामन गया करता है ब्रामन स्वयम गाय थोड़ी पालता है ब्रामने पर उस समय का है तो ब्रामन वो गाय किसी निर्धन विक्ति को गाय दे देता था तो निर्धन विक्ति उस गाय की सेवा करके अपने जीवन का पारजन करता था और सु उनके निमित गवदान कराई हमने कई बार किये हैं हमारे बार इतने फोटो मैं रखता नहीं हूँ अन्यता बहुत सारे लोग हमारे फोटोस वगरा रखते हैं तो वो सारे फोटोस हम आपको शो कर सकते दें कि हम लोग किस परकार गवदान करवाते हैं गाई की पूँच वाते हैं ऐसा विधी कराते हैं तो आप अपने माता पिता अपने बच्चों के निमित कभी भी आपको धन आ जाए सफिशंट धन आ जाए तो एक बार अवश्य दान करा दीजिए और सबसे अच्छा है कि जीते जी दान करा दीजिए मरने के बाद गोधान मत कराई अगर किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है अच्छा है कम से काम अटलिस किया तो सही लेकिन जीते जी जितना गोधान हो जाए उतना उत्तम है अटलिस एक बार होना चाहिए तो मरनासन व्यक्ति को खटिया से उठाकर भूमी पे स्थीत कुशासन शुभवस्त्र तो यह सब जो मैंन करते हैं अंगदान का मतलब होता है कि आप अपने मरने के बाद अपने शरीर की जैसे आखे हो हाट हो यह सब दान कर रहे हैं दान कर दीजिए किसी का जीवन बच जाएगा ठीक है तो यहां पर हमारा भी यही प्रश्न है कि दान क्या करना चाहिए और नहीं करना चाहिए इ देरने आपका है इसमें मैं डिसीजन नहीं दे रहा हूँ देखे दान का मतलब क्या होता है देकि नीचे आमने पीले लाइन में लिखा हुआ है जिस वस्तू को भोग लेने की शमता होने पर भी भोग ना करते हुए दूसरे को दे देना दान कहलाता है जैसे हमारे मंदिरों म लोग हम लोग को जो कार उनके पास पुरानी हो गई है तो वो बोलते है प्रभुजी इसे दान में ले जाई है अरे ऐसी तुम्हारी खटारी गाड़ी लेके क्या होगा लेकिन भग लोग फिर भी ले लेते हैं कृपा वश लेकिन अगर दान देना ही है दान का आपको कर दिया उसको दान कहा जाता trailer अगर आपको दान करना तो लो डौट आट आप कीजिए हब भी आँखें निकाल करके दे दिजिए क्याप ले जाईए आप इसको दान आप सुझेcket कर दिजिए तो हम नहीं करेंगे जब आम मर जाएंगे तो उसको दान करेंगे तो ये दान दान नहीं कहलाता हाँ ये बात जरूर है कि अगर आपने कर दिया तो बुरा ही अच्छा है वो आप डिसाइड किजिए लेकिन अगर ऐसा किया तो जो पिंड़दान होता है दस पिंड़दान हमने लिखाया उसमें वो आख का पिंड़दान हो गई नहीं कि आख तो दे दिया ना आपने तो फिर अगले जनम तक बिना आख के घूमिये ठीक है और उसके नाम का पिंड़दान हो गई है क्योंकि वो अंगर जला ही नहीं वो तो अभी बचा हुआ है तो ट्रांस्प्लेंट होता है ना तो कुछ लोग कहते हैं ट्रांस्प्लेंट होगा तो आज में प्रान मेरा प्रान तो चल रहे हैं देखिए शरीर का दान तो शिवी महराज ने भी किया था दधीची रिशी ने भी किया था तो आप दान कीजी ना मना कुन कर रहा है मना थोड़ी क्या हम लोग ने कि धान मत करो शिवी महाराज ने एक बार शिवी महाराज की इतना प्रख्यात हो गया कि ब्रह्मा आधि देवता लोग भी उसका गुणगान करने लगे तो यह देख करके अगनी और इंद्र ने निरने लिया कि चलो एक बार देखें यह सच में इतने महान है कि फोकड मिन का नाम ऐसे लोग ले रहे तो शिवी महाराज के पास एक जन बन गए बाज और एक जन बन गया कभूतर तो वो बाज इंद्र था और वो अगनी जुताओ कभूतर था तो वो अपना वो बोल रहा था कि बाज कह रहा था कि मैं तो इसको खाऊंगा तो कहते है वो राजा के पास कभूतर बोलता है बोल रहा है कभूतर कि आरे देखो मुझे खा रहा है तो वो मना करते हैं कि अरे नहीं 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 छोड़ दो इसको तो बोलते हैं कि नहीं मैं इसके बराबर का ही मांस लूँगा तो बोलते हैं कि तो ठीक है हम आपको और दूसरा मांस दिला देते हैं बोलते हैं नहीं नहीं अब आपके पास ये शरणागत ले रहे हैं अपना वजन बढ़ाते जा रहा है दिग है तो पूरा हाथ काट दिया प्हाँ ने महान है कि यह कल्यान करने के लिए अपना अंग तक दान कर रहे हैं तो फिर उन्हों प्रकट हो गए अगनी और इंद्रदेव के अरे गलती हो गया शमा करना तो उन्हों का शरी उनको वापस मिल जाता है तो ऐसी दान की विदी उन्हों नहीं है दधीची रिशी उन्होंने अपना दान की आंग पूरा तो ऐसा दान कीजिए न जीते जी अपना शरीर दे दीजिए किसी को कोई गलती नहीं लेकिन मरने के बाद देना ये कोई विदी नहीं ये कोई दान है ही नहीं और कोई निकाल के लेके जाएगी नहीं बहुत अच्छी बात है तो ये भी बात अच्छी नहीं पर निरने आपका है और तो इतना ही हम लोग ने इन सब विश्यों पर लगबग लगबग सारी चर्चाएं कर ली है तास अंसकार के उपर में तो जो भी चीज़ें आगे पिपटी में भी है वो सब के उपर मैंने बोल चुका हूँ मैं साथ ही इसके बारे में और विस्तिट जानकारे के लिए हम फिल से कभी प्रयास करेंगे कि आपको उसके और सिक्षाइद के या कभी सपैशल के वल्टषी संसकार पर हम सम ü report है तो यह सभी भक्तों के लिए तही आवशक है और इसकिया आवशक्ता है हम सभी को सभी यह आव राम राम तो जल्दी से शॉर्ट में सीब एक दस मिनेट में हम सारे लोगों के प्रशन उतर लेंगे ज्यादा एक्स्पेल नहीं करूंगा कि कॉलड़ी कर चुका हूं किसी का कोई प्रशन है तुम ले सकते हैं यह नहीं है तो इत्तम है ऑनलाइन कोई है यह बहुत बड़ा कि यह पूरा वो कि पिंड़दान कौन कर सकता है तो सबसे पहला है कि पुरुष ही करना चाहिए पुत्र ही करना चाहिए या मालने जिए उनके पुत्र नहीं है तो उनके भाई है वो कर सकता है यदि वो भी नहीं है तो बेटी है बेटी का बेटा है वो कर सकता है यदि नहीं है तो जिसमें शद्धा है वो पिंडदान कर सकता है तो इस कंडिशन में बनता है जैसा मतलब लिखा हुआ है तो उसका डियूरेशन कैसे क्यों कुछ लोग बोलते कि यह हजारों साल का प्रेद होता है कोई बोलते कि मतलब ऐसा कुछ इसे अ करते हैं कुछ इसे डियट होते हैं जो प्रेत रोग स्वयाम कर दोते हैं जीस जगह ज्यादा एक्सिदेंट हुआ atm pist ёने का Congress करते हैं उसी प्रकार लोग भी ऑपनी संगयां बढ़ाते रहते वो क्या करते मालुम है चलते आप कभी नोटीस करना जिस जगह जज़ादा accident होता है उसी जगह हर बार accident होता रहता है वहां कुछ नहीं होता है फिर भी accident होता है क्यूं होता है क्यों होता है क्यूंकि प्रेट लोग बैठे रहते हैं वह उनका main spot होता है जहां से collection ज्यादा करत जिसे हम रतियात्रा से बक्त बनाते हैं वैसे उनका वो collection होता है collection area होता है तो वहां बहुत सारे एक्सिदेंट करवाते रहते हैं उनके बहुत सारे प्रेथ बनते रहते हैं तो क्या अपना community रहेगे तो मज़ा आता है ला बातचीत करने में वगरा अकेले बैठ के क्या करेंगे इसके लिए कुछ लोग अपनी community बढ़ाने के लिए वो प्रेथ लोग स्वय उनको मालते हैं जो लोग ऐसे अकाल मृत्यू को प्राप्द होते हैं उनको कम से गम सो पांसो वर्ष एकी अस्थान पे रहना पड़ता है तो अब क्या करें तो अकाल मृत्यू जनरली होती नहीं है अगर कोई वेक्ति कुछ नियोमों का पालन करे जैसे घर में शुदता रखे घर में अश जर्व व्याधी विनाशनम विष्णु पादु रकम पित्वा पुनर जन्मन विद्यते जो चर्णा मृत दहारन करता है उसके कब अकाल मृत्यू नहीं होता है ठीक है बहुत सिंपल एंड स्वीट ये प्रोपाजी की गृपा है फिर भी अगर किसी की हो जाए तो चिंता क कराना चाहिए एक वर्ष के बाद या किसी ने आत्महत्या की तो भी नारायन नांग्वली की जाती है तो उसको प्रेत शरीर से मुक्ति मिल जाती है यह उनको ही मुक्ति नहीं मिलती जिनका पिंडदान या शाद नहीं होता वहीं लोग अटके रहते हैं या जो लोग आत्म साल जिना एक हजार साल 20 साल जिना है तो 50 साल इसलिए अगर आत्महत्या किया न तो एक सेकेंड का शांती मिल जाएगा यह प्रॉब्लम से बज गए लेकिन इतना लंबा जीवन और सोचिए आप बस घुमते रहो भूक लग रहा है खाना नहीं मिलेगा और प्रेतों को भू प्रवेश करते हैं किसी के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और जिनको भूत प्रेत पकड़ते भी है ना मैं उनकी बात कर रहा हूं कि वह नहीं को पकड़ते हैं जिनका मन बहुत कमजोर होता है उसको ही पकड़ते हैं इसलिए जादा तर इस्त्रियों को प्रेत बहुत दि कोई ऐसा डिबोटीस का कोई क्रिया करना रहता है या तो पिंडधान गार्ण अपना संडील गतर पर नाम कौन सा इनिसेशन नम करें। दिक्षा लिया है ना, दिक्षा तो गुरू की कृपा से हुई आपना गां के तुरफ मलब नेख्ट कर देते हैं। आज किसी का द्यान तो तो ने ते अस्ति वी से जन कर देता है नहीं यह ठीक नहीं आप लिए चार दिन के बाद करना चाहिए चौते दिन से लिए पर रुको दूसरे को हां और अच्छ वास्ति घर पे नहीं ले क्या ते इसके लिए शायद वागली दिन कर लेते हैं वह संग त्रीजिशन और उसके दूख उसकी मुक्ति के लिए ही यह होता है लेकिन अस्ती नहीं दान के तोड़ा दो तीन दिन रुखना चाहिए आपके घर में आज मुरूप्ति और निकल गए अस्ती विसर्जन करने के लिए नाशिक चले गए हरीद्वार चले गए तो ठी नहीं कि लोग आते हैं मिलते बातचीत करते हैं तो थोड़ा रुकना चाहिए लोगों कोड़ा इसके सिग्निफिकेंस भी है अभी समय में कर पा रहा हूं लेकिन इतना ध्यान रखिए कि अपने जो बोला था अस्ती में से विस निकाल दिया जाता है तो वो कैसे वही पंचगव्य बनाते हैं दूद दही घी अस्ती में लेकिन विस होता है हमारी जो मृत्य होती है हमारा मृत्य छोड़ो अगर ऐसे भी हमारा शरीर का हड़ी रह गया तो उसमें विस आ जाता है इसले हड़ी को अशुद्ध माना जाता है केवल औ केवल कुछ ही हड़ी है जैसे शंख उसमें विष्ण नहीं रहते हैं तो जिसके भी उसका वहां पर अगनी संसार करते हैं तो वहां पर मठका देखे आ जाते हैं और उसको बूल दिया जाता है कि इसमें आप सिफ अस्ति रख देना और वहां से वहां उनके हाथ में देना चाहिए कि वह अस्तिक कलेक्ट करें हमको स्वैम जाकर अस्तिक कलेक्ट करके वहां रखे फिर आजाना चाहिए वह आपको बोलेंगे कि चार-पाज घंटे बाद आजाओ लेकिन कभी भी जलते शव को छोड़के नहीं आना चाहिए परिवार का को एक दो तो वहां पर बहुत सारे तांत्रिक होते हैं, अगोरी होते हैं, उनको यंग शव चाहिए एकडम, जवान व्यक्ति, मराववा व्यक्ति चाहिए, तो वह क्या होता है, वहां पर काशी की विशेश्चता भी है, कितना भी बारिश होता रहे, तो भी अगनी जलेगा, लौ शिव जी कान में आके उसको मोख्ष रदान कराते हैं और शिव जी उसके कान में आके राम नम बोलते हैं इसलिए बहुत सरे लोग काशी में मरने जाते हैं वहाँ पे तो स्पेशल घर बुक होते हैं अभी मोदी जी ने थोड़ा हटा दिया नहीं तो लोगों का एक विजनस कि अपना घर स्पेशली रखा रहता था कि आप आके यहां मरो और यहां से मुक्ति प्राब्द करो तो लोग अपना लाइफ का एंड टाइम वहां जाके बिताते हैं काशी में तो एनिवे मैं यह कह रहा था कि जो अस्थिया होती है न अरे जो शरीर होता है जब तक पूरा जल न जाया है वहां से जाना नहीं चाहिए नहीं तो क्या होता कभी कुछ अगोरी होते हैं कुछ लोग होते हैं वो पूरा शरीर उठा के जलती हुई चिता में से शरीर को निकाल के लेके जाते हैं उसके उपर बैट करके वो अपनी साधना करते हैं जिससे उनको सिद्धी मिलती है वही तंत्रविद्या से उनका काम बनता है तो वो लोग करते रहते हैं लेकिन हम लोगों को कम से कम अपने परिवार को बचाने के लिए वो शरीर नहीं देना चाहिए इतने बार तो लोग वहाँ पे वाननसी में जाके मांगते हैं कि ये शरीर हमको दे दो करें कितना पैसा चाहिए लाग रुपय चाहिए दस लाग रुपय चाहिए मैं देता हूं और लोग कितने लोग दे देते हैं यह तो प्रॉब्लम है बहुत कुछ होता है तो आप जब किसी की मृत्ति हो जाए तो पूरा दहा होने तक कम से कम एक दो लोग वहां पूरा रुखना चाहिए कि वह जो शम्शान भूमी के लोग होते हैं इसको चांडाल कहा जाता है वस्तों में तो वह लोग क्या कर देते हैं पूरा उसको उठा करके एक साथ जाड़ू जैसा उठा कर देते हैं वहां और किसी और का वही अस्ती रहता है तो सम्मिक्स हो जाता है तो इसके लिए आपके यह जो अस्ती है उसको निकाल करके ले करके उसको रखना चाहिए कि आपने बोला कि कम से कम एक साल हमें वानप्रस्त के लिए जंगल में रहना चीआ जाना चीए तो लेकिन अभी यह पोसिबल एक साल के लिए वानप्रस्त मतलब नहीं होता है at least one year आप full detachment लाईए अपने मन में शरीर में तो उसके लिए थोड़ा कटोर नियम पालन कीजिए उसके बाद में थोड़ा normal हो जाईए और फिर वैराग्य रखे थोड़ा दूर रखे घर से मने उसका जो वानप्रस्थी व्यक्ति होता है न वो जादा उसका घर से रिलेशन नहीं होता जैसे उसके उसको पोता हो गया तो उसका बेटा फोन करेगा पिता जी आपको पोता हुआ है तो बोलेंगे ठीक है उसके नाम करन के समय आ जाओंगा अभी हमने रिसेंटली कांदी वली में एक डिवोटी हैं उनके माता पिता इतने भकत हैं उन्हो Sunda रखा है वह पती दूं 2 में रहते हैं उनका पिता उनका बहू बेटा इतना मेरे किसी को समय नहीं मिलता है कि जोकि आनके बढंगे तो वान प्रस का मतलब है वह रागडी कि और जाना अब सूद्स्हाना को बहुत आगे लेके जाना उसके लिए ये एक्चुलिए सन्यास की तयारी होती है वानप्रस्टाश्रमा बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आप लोग ने दो दिन सहन किया मुझे और मैं सच में आबारी हूँ कि आप दो दिन तक इतना continue सुन पाए बोलने में मज़ा आता है सुनने में इधना नहीं होता है लेकिन फिर भी आप लोग ने धहरी पुर्वक सुना मैं आप सभी का आबारी हूँ विशेशकर राधिका वल्लब प्रभुजी का जिनोंने ये आउसर प्रदान कराया कि हम सभी को संस्कार के विशे में कुछ ज्यान की प्राप्ती हो मैं बहुत-बहुत आबारी हूँ शुशी राधगो पिनाच जी का सभी वरिष्ट भग्दों का हरे कृष्ण हरे कृष्ण नीलामबर प्रभु कल और आज बहुती सुन्दर तरीके से बहुत विस्तार से सोला संस्कारों को हमको बहुत प्रेम से समझाए बहुत स्पष्ट रूप से काफी शास्त्र प्रमानं के द्वारा और प्रैक्टिकल कुछ टिप्स भी बताए से हाँ हाँ और हम निलामबर प्रभु को देनेवाद देना चाहेंगे उन्होंने उनका काफी बिजी स्टेडियूल रहता है हर दिन उनका यग्यों वगरा करते हैं लास्ट दो दिन में उन्होंने पीपीटी रात को दो बज़े बेजे थे और कल रात को भी दो बज़े थे तो मैं भी सोच रहा था कैसे वो सोए क्या या पूरा दिन बोल रहे है थे पर कैसे शक्ति मिल रहा है उनको मुझे मुझे भी लग रहा है पर पर दिन आवबर प्रभु को मैं मेरा रखरदे से दन्यवा देना चाहूंगा कि आपने इतने आच्छे से अपने समस्कारों के बारे में उनको समझाए सो हमारे मंदिर के तरफ से में केश्रवचंद्र प्रभू हमारे टेंपल कॉंसल मेंबर उनको विंति करता हूँ कि अपनी लंबर प्रभु को मंदिर के तरव से एक चोटा से बेंट देने के लिए